Hello friends and welcome to Apni Kaksha. आज हम स्टार्ट करेंगे linear equation इन टू और थ्री वेरिएबल। इसके क्वेश्चंस इंडिविजुअली मैट्रिक्स से भी ज्यादा है और इसके क्वेश्चन इंडिविजुअली डिटर्मिनेंट से भी ज्यादा है। अब ये टॉपिक क्योंकि ज्यादा चर्चे में नहीं है तो फिर ऐसा लगता होगा इससे क्वेश्चंस नहीं आते, लेकिन डिटर्मिनेंट और मैट्रिक्स की प्रॉपर्टीज यूज करके इससे उनसे भी ज्यादा क्वेश्चन आ जाते हैं। तो इसको ध्यान से पढ़ना, ढंग से पढ़ना, क्योंकि इसके अंदर देखो मैट्रिक्स तुमने पढ़ा हुआ है, डिटर्मिनेंट्स अगर पढ़ा हुआ है, ये दोनों पढ़े हुए तो ये वाली चीज़ आराम से बहुत ईजीली हो जाएगी। उन सारी चीज़ों की प्रॉपर्टी लगानी होती है और कुछ चीज़ें इसके अंदर याद करनी होती है कि कब इसके नो सॉल्यूशन से कब इसके इनफाइनाइट सॉल्यूशन से, बस और कुछ नहीं होता। तो चलो इसके अंदर फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर लिखा है let S be the set of all lambda that belongs to real number for which the system of linear equations, ये तीन इक्वेशन दी हुई है, हैज नो सॉल्यूशन। ठीक है, जब इसके अंदर बोल दिया हमें, जैसे ही हमें दिखा कि नो सॉल्यूशन, नो सॉल्यूशन के बाद हमारे दिमाग में डायरेक्टली आना चाहिए, जब नो सॉल्यूशन बोला है तो उसका मतलब ये हुआ कि कैपिटल डी, कैपिटल डी हमारा जीरो होगा, और इसी के साथ कि जो हमारा डी एक्स है और डी वाई है और डी जेड है, इन तीनों में से कोई भी एक ऐसी वैल्यू, कम से कम एक ऐसी वैल्यू है जो जीरो नहीं होनी चाहिए। मतलब ये तीनों के तीनों जीरो हो गए, फिर तो मतलब कि तीनों इक्वेशन ही सेम है। बस उसके अंदर जैसे two x plus y is equal to four दिया हुआ है, तो next equation four x plus two y is equal to eight दे देंगे, और थर्ड इक्वेशन भी इसके अंदर मल्टीप्लाई बाय टू कर देंगे एल एच एस और आर एच एस में। इसका मतलब वो हुआ। अब इसके अंदर देख सकते हैं वो सारी चीज़ तो है नहीं, मतलब कि D x D Y D Z तो हमेशा एक ना एक तो ऐसा होगा ही जो जीरो नहीं हो। ठीक है, तो हमें capital D is equal to zero निकालना है इसके अंदर, और हमें ये तीन इक्वेशंस दे रखी है। तो हम ये बोलते हैं सबसे पहले इन तीन इक्वेशन की डिटर्मिनेंट बना लेते हैं। डिटर्मिनेंट बनाने के लिए क्या करते हैं हम, सबसे पहले दो डंडे खड़े करते हैं। तो ये दो डंडे हमने खड़े कर दिए। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, जो इक्वेशन है उससे मैट्रिक्स बनाएंगे। तो मैट्रिक्स क्या बन जाएगी, टू माइनस वन टू, मतलब कि एक्स वाई और जेड के कोफिशिएंट। फिर सेकंड इक्वेशन में एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट, वो क्या है हमारे, वो है हमारे वन माइनस टू और लैम्डा, और थर्ड के अंदर है वन लैम्डा और वन। ठीक है, ये सारे, ये हो गया हमारा कैपिटल डी। जब इस डिटर्मिनेंट को, ये डी इज इक्वल टू, इस डिटर्मिनेंट को सॉल्व करते हैं तो हमारा आ जाता है two multiply by minus two minus lambda square plus one multiply by one minus lambda plus two multiply by lambda plus two. ठीक है, ये आ गया हमारा डिटर्मिनेंट का वैल्यू। इसे और फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं हम, तो ये आ जाता है minus four minus two lambda square plus one minus lambda plus two lambda plus four. ठीक है, ये आ जाता है हमारा डिटर्मिनेंट। इसे और भी ज़्यादा सिंप्लीफाई करते हैं, सिंप्लीफाई करते जाना जब तक लैम्डा और लैम्डा के टर्म्स में नहीं आ जाता। तो ये हो जाएगा minus two lambda square plus lambda plus one is equal to, इसको कैसे करेंगे सॉल्व, इसको सॉल्व किया हमने तो ये आ गया माइनस बाहर निकाल दिया, अंदर आ गया two lambda square minus lambda और माइनस वन। इसे कर देते फैक्टराइज। तो देखो माइनस तो बाहर ही था और अंदर वाली चीज को जब हमने फैक्टराइज किया तो two lambda plus one multiply by lambda minus one आ गया। ठीक है, इसका मतलब कि लैम्डा ये अगर जीरो है, determinant D is equal to zero करना था हमें, ये जीरो के सॉल्यूशंस कौन से कौन से हो गए, या तो ये जीरो हो जाए या फिर ये जीरो हो जाए। मतलब कि lambda is equal to minus one by two और lambda is equal to plus one, ये दो सॉल्यूशन है हमारे लैम्डा के। अब एक बार देख लेते हैं कि डी एक्स, डी वाई और डी जेड इन तीनों में से एक ना एक ऐसा होना चाहिए जो जीरो ना हो। तो सबसे पहले डी एक्स देखते हैं। डी एक्स जब हम देखते हैं तो कैपिटल डी तो देखो हमारा ये था, तो डी एक्स क्या हो जाएगा, डी एक्स के अंदर सारी की सारी चीज़ें ऐसे के ऐसे आएगी। तो हमने यहाँ से उठा के यहाँ पे सबसे पहले पटक दिया, हमने पटका। अब ये तो कैपिटल डी है, डी एक्स के लिए हम क्या करते हैं, देखो इसके अंदर हम दो इक्वेशन सेम रखेंगे और तीसरी वाली लाइन जो है वो चेंज कर देंगे। तीसरी वाली लाइन कौन सी चेंज करेंगे, जैसे डी एक्स बोला है, एक्स वाले कोफिशिएंट ये वाले थे ना, तो इन्हें मिटा देंगे हम। इन्हें मिटा के कौन से लिखेंगे जो कि हमारे इक्वल टू के उस साइड है, मतलब कि टू माइनस फोर और फोर। एक्स के हटा के यहाँ लिख दिया टू माइनस फोर और फोर। अगर डी वाई बोला होता तो वाई के हटा के ये two minus four four Y में लिखते हैं, और डी जेड बोला होता तो यहाँ पर लिखते हैं, यहाँ पर मतलब कि ये वाली कॉलम के अंदर, ठीक है। तो डी एक्स बोला है तो डी एक्स को हम सॉल्व करते हैं। डी एक्स को जब हम सॉल्व करते हैं तो हम बोलते हैं इसकी वैल्यू आ जाती है two multiply by minus two minus lambda square plus one multiply by minus four minus four lambda plus two multiply by minus four lambda plus eight, ठीक है। ये आ रहा है, इसे सिंप्लीफाई करते रहते हैं तो ये हो जाएगा हमारा minus four minus two lambda square minus four फिर से, फिर minus four lambda minus eight lambda plus sixteen. इसके अंदर लैम्डा वाली टर्म्स अलग, लैम्डा स्क्वायर वाली अलग, इन सबको सिंप्लीफाई करके आ जाता है minus two lambda square minus twelve lambda plus eight, ठीक है। तो हम ये देखते हैं अब इस वाली इक्वेशन के अंदर लैम्डा की वैल्यू चाहे माइनस हाफ डालो या फिर वन डालो, इन दोनों से ये चीज़ जीरो नहीं आ रही। तो हमारी दूसरी कंडीशन सिर्फ डी एक्स के अंदर ही सॉल्व हो गई कि अगर लैम्डा की वैल्यू ये और ये है, मतलब कि माइनस हाफ या फिर प्लस वन है, तो कैपिटल डी तो जीरो हो जाएगा, लेकिन डी एक्स उसके अंदर जीरो नहीं होगा। तो हम बोलते हैं कि lambda is equal to minus one by two और lambda is equal to one, मतलब कि lambda is equal to minus one by two and lambda is equal to one, ये दोनों वैल्यू है लैम्डा की, जिसके बाद हमारा कैपिटल डी जीरो हो रहा है और D x not equal to zero हो रहा है, मतलब इन दोनों वैल्यू के ऊपर हमारा नो सॉल्यूशन आएगा। अब नो सॉल्यूशन तो हमने लिख लिया, नो सॉल्यूशन आएगा, तो इससे हम ये बोल सकते हैं कि लैम्डा के जो सॉल्यूशंस है जिससे कि हमारे नो सॉल्यूशन आए इन तीन वाली, इन तीन इक्वेशन को जो कि क्वेश्चन के अंदर दी हुई है, वो वाली लैम्डा की वैल्यूज हो जाएगी हमारी माइनस हाफ और प्लस वन, ठीक है। तो ऑप्शन के अंदर क्या दिया हुआ है, ऑप्शन के अंदर दिया है then the set S is an empty set, गलत, इज अ सिंगलेटन मतलब कि एक ही वैल्यू, गलत, contains more than two elements, ये भी गलत, कंटेन्स एग्जैक्टली टू एलिमेंट्स, ये सही है क्योंकि इसके अंदर दो एलिमेंट्स है, एक तो माइनस हाफ और एक प्लस वन। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर क्या बोला, let A is equal to x, जिसके अंदर एक्स वाई जेड और ऊपर टी दिया हुआ है, ठीक है। P x is equal to zero दिया हुआ है और x square plus y square plus z square is equal to one दिया हुआ है। अब P x is equal to zero है, उसके अंदर पी क्या है हमारा, ये दिया हुआ है एक मैट्रिक्स, ठीक है। Then set A is, set A क्या बोला, ये सेट ए है, ए मतलब कि एक्स की सारी की सारी वैल्यूज एक्स वाई और जेड ये दिया हुआ है हमें, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक्स वाई जेड आ जाएगा जो कि एक्स है हमारा, यानी कि देखो P x is equal to zero दिया है, यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं, तो P x is equal to zero दे दिया हमें। इसका मतलब ये हुआ पी क्या था हमारा, पी जो मैट्रिक्स था वो हम मैट्रिक्स लिख लेते हैं। पी मैट्रिक्स था हमारा one two one minus two three minus four, और वन नाइन माइनस वन। ठीक है, ये था हमारा पी मैट्रिक्स। एक्स मैट्रिक्स क्या हो जाएगा? एक्स मैट्रिक्स हो जाएगा हमारा कॉलम मैट्रिक्स जिसमें एक्स, वाई और जेड। तो P into X is equal to zero. इससे हमारी तीन इक्वेशंस बनती है। तीन इक्वेशंस कौन सी कौन सी? ये सारे कोफिशिएंट्स में डाल दो। X plus two Y plus Z is equal to zero, ये पहली वाली रो से बन गया। सेकंड रो से बना हमारा minus two X plus three Y minus four Z is equal to zero, और थर्ड रो से बना X plus nine Y minus Z is equal to zero. ठीक है, ये तीन इक्वेशंस बन गई। अब हम क्या करते हैं, जो पहली दो इक्वेशंस है उन्हें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से सॉल्व करते हैं। तो जब हमने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से इसे सॉल्व किया तो हम बोलते थे कि x divided by minus eight minus three is equal to y divided by minus two plus four is equal to z divided by three plus four. अब ये चीज़ कैसे आई तुम्हें पता होगा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से कैसे सॉल्व करते हैं इसको। हमने पहली दो इक्वेशन से ये इक्वेशन कैसे लिखी, देखो x एक्स डिवाइडेड बाय, अब हम क्या करेंगे, इसका जो डिटर्मिनेंट होगा जी वाले टर्म्स, मतलब कि two one three minus four, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाता है माइनस एट माइनस थ्री, तो हमने नीचे लिख लिया माइनस एट माइनस थ्री। फिर उसके बाद ये हो गया, फिर सेकंड वाई दिया हुआ है तो वाई को हटा लेंगे, बाकी के जो डिटर्मिनेंट बनाएंगे वन वन माइनस टू और माइनस फोर, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस फोर प्लस टू, लेकिन वाई वाला टर्म है तो ये सेकंड टर्म है तो ये माइनस के साथ आएगा, तो ये माइनस के साथ खुलेगा, तो हमारा माइनस टू प्लस फोर बन जाएगा instead of minus four plus two, क्योंकि माइनस वाला साइन में इंट्रोड्यूस हो गया। जेड के अंदर माइनस नहीं लगेगा, तो जेड के अंदर डिटर्मिनेंट बनेगा हमारा वन, यहाँ पे थ्री, यहाँ टू और यहाँ माइनस टू, यानी कि three minus of minus two into two, तो मतलब कि थ्री प्लस फोर। ठीक है, ये चीज़ बन गई। ये दोनों इक्वेशन सॉल्व करने के बाद हो रही है। इसे हम ये भी लिख सकते हैं x divided by minus eleven is equal to y divided by two is equal to z divided by seven. ठीक है, ये चीज़ लिख दी। और दिस इज इक्वल टू हम कर देते के, के कर देते या कुछ भी कर देते, चलो लैम्डा कर देते, के तो कहीं और काम भी आ सकता है, तो हम लैम्डा कर देते हैं। तो मैं ज़्यादातर लैम्डा यूज़ करता हूँ क्योंकि वो एक अल्फ़ाबेट नहीं है तो वो कोई क्वेश्चन के अंदर बहुत कम दिया होता है, तो लैम्डा यूज़ कर लिया उसे। तो हम ये बोलते हैं कि एक्स हमारा माइनस इलेवन लैम्डा हो गया, ठीक है, वाई हमारा टू लैम्डा हो गया और सिमिलरली जेड हमारा सेवन लैम्डा हो गया। ये तीन चीज़ें हमने लिख दी। अब क्या करेंगे हम, ये एक इक्वेशन जो दी थी क्वेश्चन के अंदर कि x plus nine y minus z जो कि थर्ड इक्वेशन है इज इक्वल टू जीरो दिया था। ठीक है, ये वाली इक्वेशन क्वेश्चन के अंदर दी थी, ये देखो ये वाली इक्वेशन। ठीक है, अब इसके अलावा ये वाली चीज़ तो सेटिस्फाई करनी चाहिए लैम्डा के अंदर, और ये भी पता हमें कि x square plus y square plus z square ये हमारा वन है, ये कि क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ था। तो इसके अंदर हम लैम्डा की वैल्यूज डाल देते हैं, मतलब कि एक्स वाई और जेड की लैम्डा के टर्म्स में वैल्यूज डाल देते हैं। तो माइनस इलेवन लैम्डा का होल स्क्वायर, तो ये one twenty one lambda square, फिर टू लैम्डा का होल स्क्वायर तो वो हो गया फोर लैम्डा स्क्वायर, फिर सेवन लैम्डा का होल स्क्वायर मतलब कि forty nine lambda square is equal to one.
तो लैम्डा स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं और अंदर कितना बचा 121 प्लस फोर, तो 174 lambda square is equal to one. तो लैम्डा की वैल्यू इससे क्या आ गई, लैम्डा की वैल्यू आ गई plus minus one upon under root of one seventy four. तो ये हो गई हमारी फाइनल लैम्डा की वैल्यू। अब लैम्डा की वैल्यू आ गई, एक्स हमें पता है लैम्डा के टर्म्स में, वाई हमें पता है लैम्डा के टर्म्स में और जेड भी हमें पता है लैम्डा के टर्म्स में। तो इसका मतलब कि एक्स की वैल्यू आ जाएगी minus eleven divided by under root of one seventy four, Y की वैल्यू आ जाएगी two by under root of one seventy four और जेड की वैल्यू आ जाएगी plus minus seven by under root of one seventy four. मतलब कि लैम्डा की अगर ये वैल्यू आ गई तो एक्स वाई जेड की वैल्यू हमने डायरेक्टली निकाल दी, क्योंकि हमें ये पता था लैम्डा के टर्म्स के अंदर। तो हमें टू पेयर ऑफ सॉल्यूशंस मिलेंगे, एक तो प्लस के साथ किया हमने लैम्डा को और एक माइनस के साथ किया। तो, तो फिर ऑप्शंस देखते हैं, ऑप्शंस के अंदर क्या बोला है कि इसके अंदर set A contains more than two elements, गलत हो गया। इज अ सिंगलेटन, गलत हो गया ये भी। कंटेन्स एग्जैक्टली टू एलिमेंट्स, तो ये वाली चीज़ हमारी सही हो गई। तो हमारा फाइनल आंसर आ गया ऑप्शन सी। तो अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर क्या बोला है, हमें तीन इक्वेशंस दे दिए, ठीक है। इसके अंदर दो अननोन टर्म्स है, एक तो लैम्डा और एक म्यू, वो भी सिर्फ लास्ट वाली इक्वेशन के अंदर, बाकी नहीं है। और ये भी बोल दिया इसके इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस हैं। तो फिर क्या होगा, अब देखो जब इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस होते हैं तब उसका, तब उसकी वजह क्या होती है कि एक तो कैपिटल डी हमारा जीरो हो जाए और एक D X D Y D Z ये तीनों इक्वल और इक्वल टू जीरो, मतलब कि तीनों के तीनों जीरो के जीरो हो जाए। तो हमें बस यही करना है, इन सबके डिटर्मिनेंट को जीरो करना है। तो हम बोलते हैं कि सबसे पहले कैपिटल डी को जीरो करते हैं, तो उससे क्या होगा, हमारा लैम्डा मिल जाएगा। तो हमने ये किया, सबसे पहले डिटर्मिनेंट के लिए क्या करते हैं, दो खड़े डंडे करते हैं, तो हमने यहाँ पे दो खड़े डंडे कर दिए। अब इसके बाद डिटर्मिनेंट के अंदर क्या क्या वैल्यूज आएगी, मतलब एलिमेंट्स की क्या क्या वैल्यूज आएगी, वो सारे हम देखते हैं कोफिशिएंट से, जो कि इक्वेशन के अंदर हमें कोफिशिएंट दिए हुए हैं। तो कोफिशिएंट क्या क्या है, एक्स के, वाई के और जेड के। एक्स के है वन टू थ्री, इसके अंदर है वन फोर टू और जेड के है हमारे वन माइनस वन और लैम्डा जो कि है हमारी अननोन टर्म जो कि हमें निकालनी है, और ये हमारी जीरो होनी चाहिए। तो हम बोलते हैं कैपिटल डी की वैल्यू जीरो लाने के लिए इसे सॉल्व करते हैं, तो हम बोलते हैं one multiply by four lambda plus two minus one multiply by two lambda plus three और लास्ट में plus one multiply by four minus twelve, ठीक है। इसको और सॉल्व करते हैं हम, तो ये हो जाता है हमारा four lambda plus two minus two lambda minus three minus four minus twelve क्या हो जाएगा, माइनस एट, ठीक है। तो इसको फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं तो हम बोलते हैं कि four lambda minus two lambda हमारा टू लैम्डा हो गया और two minus three minus eight ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया हमारा माइनस नाइन, ठीक है। तो two lambda minus nine is equal to zero, तो इससे हमारी लैम्डा की वैल्यू आ गई जो कि है नाइन बाई टू यानी कि फोर पॉइंट फाइव। अब लैम्डा की वैल्यू आ गई, अब हमें क्या करना है, डी एक्स डी वाई और डी जेड इन तीनों को जीरो करना है। तो डी एक्स क्या होगा, सबसे पहले तो डिटर्मिनेंट के लिए हमने दो डंडे खींच लिए। अब जो एलिमेंट्स डी के अंदर थे उन्हें ही हमने उठाया और उसके बाद उठा के यहाँ पे पटक दिया हमने इसके अंदर ही, ये वाले डी एक्स वाले के, लेकिन इसके अंदर डी एक्स बोला है तो इसका एक्स वाले जो कोफिशिएंट्स थे वो सारे मिट जाएंगे, तो ये, ये और ये, ये तीनों मिट गए और इसकी जगह क्या आ जाएगा जो इक्वल टू के उस साइड दिए हुए, यानी कि टू सिक्स और म्यू। तो यहाँ आ गया हमारा टू सिक्स और, और ये चीज़ भी हमारी जीरो होगी। और लैम्डा की वैल्यू अब हमें पता चल गया, तो लैम्डा को हम डाल देते हैं नाइन बाई टू, तो यहाँ डाल दिया हमने नाइन बाई टू।
इसकी वैल्यू जीरो होने पड़ेगी। अब इस डिटर्मिनेंट को जीरो करने के लिए हमारी म्यू की वैल्यू भी आ जाएगी, तो इसको सिंप्लीफाई करके लिखते हैं हम, तो हम ये बोलते हैं two multiply by four into nine by two क्या हो जाएगा eighteen minus two into minus one minus two, तो ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, तो ये एटीन प्लस टू। फिर आ जाता है minus one multiply by six into nine by two that is equal to twenty seven minus of lambda into minus mu into minus one, तो ट्वेंटी सेवन प्लस म्यू आ गया। लास्ट यानी कि plus one into twelve minus four mu, ये चीज़ आ गई। इसे हम ओपन कर लेते हैं, तो ये तो ट्वेंटी था, twenty into two forty minus twenty seven minus mu plus twelve minus four mu. तो हम ये बोलते हैं कि ट्वेंटी सेवन प्लस ट्वेल्व क्या हो जाता है थर्टी नाइन, और फोर्टी में से थर्टी नाइन माइनस किया तो प्लस वन, तो one minus five mu is equal to zero. तो इससे हमें पता चलता है कि म्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, म्यू की वैल्यू आ जाएगी वन बाय फाइव। लैम्डा की वैल्यू थी नाइन बाय टू और म्यू की वैल्यू आ गई वन बाय फाइव। हम डायरेक्टली यहाँ पे भी क्वेश्चन एंड कर सकते हैं। तो इसको जब हम सिंप्लीफाई करते हैं और तो हम बोलते हैं कि फोर्टी प्लस ट्वेल्व यानी कि सिक्सटी टू और सिक्सटी टू माइनस ट्वेंटी सेवन ये हो गया हमारा ट्वेंटी फाइव। तो ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव म्यू ये हमारा जीरो है, तो म्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, म्यू की वैल्यू आ जाएगी हमारी फाइव। अब लैम्डा की वैल्यू आ गई नाइन बाई टू और म्यू की वैल्यू आ गई फाइव। ये हमारा फाइनल आंसर। और ऑप्शन के अंदर क्या दिया हुआ है देखो, इसकी वैल्यू याद रखो, लैम्डा की वैल्यू नाइन बाई टू, म्यू की वैल्यू फाइव, ये मैं यहीं लिख लेता हूँ। लैम्डा की वैल्यू आ गई हमारी नाइन बाई टू और म्यू की वैल्यू आ गई फाइव। अब ऑप्शन के अंदर इन सबको देखना है, इसके अंदर क्या लिखा है, लैम्डा माइनस टू म्यू क्या है, माइनस फाइव, करके देख लेते हैं। Nine by two minus two times of mu आ ही नहीं सकता कि ये फ्रैक्शन के अंदर आएगा, ये भी फ्रैक्शन के अंदर आएगा, तो ये दोनों तो डायरेक्टली हमने रिजेक्ट ही कर दिया। देखो सॉल्व करने की जरूरत भी नहीं है, हमें पता है ये फ्रैक्शन है, ये इंटीजर है, तो फिर इसका इंटीजर तो आ ही नहीं सकता। एक फ्रैक्शन और एक इंटीजर को ऐड करेंगे तो वो फ्रैक्शन ही आएगा। लेकिन बी और डी ऑप्शन के अंदर ऐसा नहीं होगा, क्योंकि टू लैम्डा बोल दिया, टू लैम्डा मतलब कि नाइन आ गया, ये ये इंटीजर, ये भी इंटीजर और ये भी इंटीजर, इन दोनों को चेक करना पड़ेगा। तो टू लैम्डा यानी कि two multiply by nine by two that is equal to nine plus mu हमारा क्या था फाइव, तो ये फोर्टीन ही आ रहा है, तो हमारा ऑप्शन बी सही आंसर है। लेकिन डी भी एक बार चेक कर लेते कि है या नहीं। तो इसके अंदर बोला है कि two lambda minus mu, two lambda minus mu यानी कि टू लैम्डा नाइन हो गया माइनस म्यू यानी कि फाइव हो गया, तो नाइन माइनस फाइव तो फोर होता है, लेकिन इसके अंदर फाइव दिया, तो डी ऑप्शन भी हमारा गलत है, ए सी डी गलत है, हमारा सही आंसर बी हो जाएगा। तो अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर ये बोला है कि let lambda belongs to real number, और ये भी बोला है कि the system of linear equation, ये तीन इक्वेशन दे रखी है हमें, कौन सी, two x one minus four x two plus lambda x three is equal to one. इसके अंदर अननोन टर्म हमारा लैम्डा है। अगली इक्वेशन दे रखी है x one minus six x two plus x three is equal to two, और लास्ट इक्वेशन दे रखी है lambda x one minus ten x two plus four x three is equal to three. अब इसके अंदर सेम हमारे वेरिएबल है लैम्डा और लैम्डा, इसके अंदर कुछ नहीं है, जो एक्स वाई जेड हमें देते थे वो एक्स वन एक्स टू और एक्स थ्री दे दिया, और कुछ भी नहीं है इसके अंदर डिफरेंट, डरने की तो बिल्कुल ही बात नहीं है। तो इसके अंदर ये बोला है कि ये जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है ये हमारी इनकंसिस्टेंट है, ठीक है।
इनकंसिस्टेंसी निकालने के लिए हम क्या करते हैं, हम करते हैं कैपिटल डी को सबसे पहले जीरो कर देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले कैपिटल डी को जीरो करते हैं, तो डिटर्मिनेंट बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें दो डंडे खींचने हैं, दो डंडे खींचने हैं, फिर अंदर एलिमेंट्स कौन से हो गए, एक्स वाई और जेड के जैसे हम लेते थे वैसे इसके अंदर एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री के ले लेंगे। तो इसके अंदर कोफिशिएंट्स आ जाएंगे टू, माइनस फोर और लैम्डा। नेक्स्ट रो के अंदर आ जाएंगे वन, माइनस सिक्स और प्लस वन। नेक्स्ट रो के अंदर आ जाएंगे हमारे लैम्डा, माइनस टेन और प्लस फोर। ये सारे एलिमेंट्स हो गए। अब ये कैपिटल डी है और ये हमारा जीरो है, इसको जीरो करते हैं तो लैम्डा के अंदर एक इक्वेशन मिल जाएगी, उससे हमारे सॉल्यूशन आ जाएंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल जाएगी और उससे हमारे सॉल्यूशंस आ जाएंगे। तो हमने जब इसको खोला डिटर्मिनेंट को, तो हम बोलते हैं कि two multiply by minus six into four, फिर minus ten multiply by one, तो ये हो जाता है हमारा माइनस फोर्टीन, ठीक है, plus four multiply by four minus lambda plus lambda multiply by six lambda minus ten, this is equal to zero. अब इसे खोल देते तो ये हो जाता है minus twenty eight plus sixteen minus four lambda plus six lambda square minus ten lambda is equal to zero. देखो बन रही है क्वाड्रेटिक इक्वेशन बढ़िया सी। क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या बन जाएगी अब, six lambda square minus fourteen lambda minus twelve is equal to zero. इसको ये भी लिख सकते हैं three lambda square minus seven lambda minus six is equal to zero. क्या किया है एल एच एस और आर एच एस के अंदर डिवाइड बाय टू किया है बस, और कुछ नहीं। अब इसको कर देते हैं हम फैक्टराइज। फैक्टराइज जब हम करते हैं तो इसके फैक्टराइजेशन से निकलता है हमारा three lambda plus two multiply by lambda minus three. Factorization तो आता ही होगा, एट्थ क्लास में पढ़ाते हैं, ठीक है। This is equal to zero. तो हम बोलते हैं कि लैम्डा की इससे दो वैल्यूज आती है, कौन सी, या तो ये जीरो हो जाए या फिर ये जीरो हो जाए। तो लैम्डा की वैल्यूज आ जाती है हमारी माइनस टू बाई थ्री और हो जाती है दूसरी वैल्यू प्लस थ्री। तो लैम्डा की ये दोनों वैल्यू आ गई। अब हम क्या करते हैं, डी एक्स निकालते हैं। नो सॉल्यूशन के लिए हम बोलते हैं कि D capital D is equal to zero होना चाहिए, लेकिन डी एक्स और डी वाई में से और डी जेड में से एक ना एक ऐसा होना चाहिए जो कि जीरो नहीं है। तो हमने बोला कि सबसे पहले जब हमने डी एक्स निकाला, अब देखो डी एक्स के अंदर ही सेटिस्फाई कर दिया तो दोनों की दोनों हो जाएगी हमारे सेटिस्फाई, लेकिन नहीं हुआ तो हमें बाकी के भी चेक करने पड़ेंगे। तो डी एक्स के लिए भी हमने दो खड़े डंडे किए। अब इसके बाद जो एलिमेंट्स डी के अंदर थे वही हमने उठाए सारे के सारे, वहां से कॉपी करके हमने इधर पटक दिए। अब इसके अंदर हमने डी एक्स बोला है तो हमारा जो फर्स्ट कॉलम है वो सब हट जाएगा। फर्स्ट कॉलम मतलब कि एक्स वाली जो टर्म्स, मतलब एक्स वाले के जो कोफिशिएंट्स थे वो हट गए, उसकी जगह आ जाएगी इक्वल टू के बाद वाले, मतलब कि वन टू और थ्री ये आ जाएंगे। तो यहाँ लिख लेते हैं वन टू और थ्री। अब लैम्डा की ये दो वैल्यूज है, डी एक्स को भी सॉल्व कर देते हैं लैम्डा के टर्म्स में। तो हमने जब डी एक्स को लैम्डा के टर्म्स में सॉल्व किया तो हम बोलते हैं one multiply by minus twenty four plus ten plus, मतलब माइनस इंटू माइनस फोर, तो ये हो जाएगा plus, plus four multiply by eight minus three, two into four eight minus three, ठीक है, plus lambda minus twenty plus eighteen, ठीक है। नॉर्मली डिटर्मिनेंट खोला और कुछ भी नहीं किया। अब इसे कर देते simplify, minus twenty four plus ten minus fourteen हो गया, प्लस एट इंटू फोर क्या हो गया thirty two minus twelve minus twenty lambda plus eight, minus twenty plus eighteen अंदर ही कर देते ब्रैकेट में, तो ये माइनस टू हो जाता है, तो ये in total minus two lambda हो गया। तो हमने यहाँ पे माइनस टू लैम्डा लिख दिया। अब इसे सॉल्व करते हैं तो प्लस ट्वेंटी मतलब कि minus two lambda plus six, six minus two lambda, ये डी एक्स हो गया हमारा। अब डी एक्स ये हो गया, इसके अंदर ये देखो दोनों के दोनों वैल्यूज पुट करके देखो, जब हमने माइनस टू बाई थ्री डाला तो डी एक्स की वैल्यू जीरो नहीं आई, लेकिन जब लैम्डा की वैल्यू हमने थ्री डाल दी तो उसकी वैल्यू आ गई हमारी जीरो। तो हम ये बोल देते हैं कि डी एक्स की मतलब lambda is equal to minus two by three, ये तो पक्का हो गया, ये श्योर फॉर श्योर आंसर है हमारा, ठीक है। लेकिन अभी हमें ये नहीं पता कि थ्री आंसर है या नहीं है, क्योंकि इसके अंदर जीरो आ गया। डी वाई और डी जेड के अंदर भी चेक करना होगा। जब हमने इसको डी वाई के अंदर देखा तो डी वाई के अंदर भी हमने क्या किया, दो खड़े डंडे बनाए, उसके बाद जो कैपिटल डी था उसके सारे एलिमेंट्स, मतलब इसके सारे के सारे ये सारे एलिमेंट्स, नौ के नौ एलिमेंट्स उठाए यहाँ से और डी वाई के अंदर भी यहाँ पे पटक दिए। लेकिन इसके अंदर वाई बोला है तो वाई के सारे टर्म्स हटा देंगे और उसकी जगह लिख लेंगे हम जो कि इक्वल टू के वहाँ है, मतलब कि वन टू और थ्री। अब इसे सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा two multiply by five minus one multiply by four minus lambda plus lambda times of three minus two lambda. तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो five into two ten minus four plus lambda plus three lambda minus two lambda into lambda that is equal to minus two lambda square. तो ये क्वाड्रेटिक बन जाती है। क्वाड्रेटिक क्या बनती है, ये माइनस टू हमने कॉमन ले लिया और अंदर बन जाता है lambda square minus two lambda minus three, और अंदर वाले मतलब lambda square minus two lambda minus three को जब हम फैक्टराइज करते हैं तो माइनस टू तो बाहर ही है, बाकी चीज़ें आ जाती है lambda minus three multiply by lambda plus one, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डी वाई। अब इसके अंदर भी जब हमने लैम्डा को थ्री डाला तो ये भी हमारा जीरो हो रहा है, तो for lambda is equal to three d y is equal to zero, d x भी जीरो था तो यहाँ पे भी हम लिख लेते हैं कि for lambda is equal to three d x is equal to zero. अब मेंस के अंदर देखो, मेंस के अंदर यही फायदा है, ये फालतू चीज़ें जो होती है ना जो हम इंग्लिश के अंदर लिखते रहते हैं बोर्ड्स के अंदर, वो सब लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस तुम्हें खुद को पता होना चाहिए। टाइम ब-, टाइम बचेगा इसके अंदर मेंस के अंदर, और जितना टाइम बचेगा उतना प्रेशर तुम पे कम रहेगा। तो डी वाई आ गया, डी वाई भी जीरो आ गया। अब लास्ट चीज़ मतलब कि डी जेड भी चेक कर लेते, चलो दो चीज़ की है तो, तो हमें क्या करना है, स्टार्टिंग में वही दो डंडे खींचे नॉर्मली। अब मेंस के अंदर दो डंडे ऐसे नीट एंड क्लीन खींचने की जरूरत नहीं है, नॉर्मली खींच लो बस, ऐसे मिक्स नहीं होने चाहिए किसी के साथ। अब इसके बाद हमने क्या किया, जो डी वाले जो एलिमेंट्स थे जो कि हमने डी एक्स और डी वाई के साथ किया, वैसे ही डी वाले सारे एलिमेंट्स उठाए, वहाँ से उठाए और यहाँ पे लाके पटक दिया हमने। अब इसके अंदर डी जेड बोला है तो जेड वाले तीनों एलिमेंट्स ये वाले कट जाएंगे और यहाँ पर आ जाएगा हमारा वन टू और थ्री। अब इसके अंदर क्वाड्रेटिक नहीं बनेगी क्योंकि एक ही लैम्डा का टर्म है, सॉल्व करोगे तो ऐसे ही पता चल जाएगा। तो इसको जब हमने सॉल्व किया डी जेड को, तो हम बोलते हैं कि डी जेड के अंदर सॉल्व करके आ जाता है two multiply by Minus six into three minus eighteen plus twenty plus four times of three minus two lambda plus one times of minus ten plus six lambda. ठीक है, तो इसको जब सिंप्लीफाई करते हैं तो ये आ जाता है minus two lambda plus six. अब इसके अंदर भी हम बोलते हैं कि for lambda is equal to three D Z is also equal to zero. अब डी, डी एक्स, डी वाई और डी जेड सारे के सारे जीरो आ गए, तो हम बोलते हैं कि इसके अंदर इनफाइनाइट सॉल्यूशंस हो जाएंगे for lambda is equal to three, और for lambda is equal to minus two by three इसके पास नो सॉल्यूशंस रह गए। तो जब हमसे क्वेश्चन में पूछा था कि इसके इनकंसिस्टेंट सॉल्यूशन होने चाहिए, मतलब कि इसके no solutions, no solutions lambda की कितनी वैल्यूज पे आ रहे हैं। अब देखो लैम्डा की एक वैल्यू हमने देखी कि अगर लैम्डा की वैल्यू थ्री है तो फिर तो इनफाइनाइट सॉल्यूशंस आएंगे, वो इनकंसिस्टेंट नहीं रहेगा। लेकिन अगर लैम्डा की value minus two by three है तो उसमें नो सॉल्यूशंस आ जाएंगे। नो सॉल्यूशंस यानी कि देखते हैं ऑप्शन के अंदर क्या क्या ऑप्शन दे रखे हैं। Exactly two values of lambda, ये गलत हो गया क्योंकि लैम्डा की वैल्यू जब थ्री है तब नहीं आ रहे उसके अंदर। दूसरा ऑप्शन है exactly one negative value of lambda, हाँ ये सही हो गया क्योंकि एक ही नेगेटिव वैल्यू है जो कि है minus two by three. Third option है एवरी वैल्यू ऑफ लैम्डा, ये तो बिल्कुल ही गलत हो गया। डी ऑप्शन है exactly one positive value of lambda, ये भी गलत हो गया क्योंकि हमारा जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है minus two by three, not plus two by three, या फिर प्लस थ्री भी नहीं आ रहा। तो हम बोलते थे कि इसके अंदर ऑप्शन भी हमारा सही हो जाएगा। तो अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव पे। इसके अंदर बोला था if the system of linear equations, मतलब ये तीन ही linear equations दी हुई है, हैज नॉन जीरो सॉल्यूशंस, मतलब कि एक्स वाई जेड के सॉल्यूशंस जीरो नहीं हो सकते। For some k belongs to real number, k कुछ भी हो सकता है रियल नंबर में से, then x plus y by z is equal to. देखो इंटीजर्स के अंदर भी एडवांस में भी दोगे ना तो इंटीजर्स के अंदर भी ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, एक्स वाई जेड की कोई वैल्यू है उसे इंटीजर बनाने के लिए यही कर देते हैं कि x plus y by z की वैल्यू निकाल दो, या x plus y divided by z की निकाल दो, एक्स वाई की पावर जेड की, ऐसे कुछ भी करके वो इंटीजर बना देते हैं। तो कई बार हम आंसर निकाल लेते सही और फिर उसी को टिक कर देते, लेकिन ये नहीं देखते कि उसके अंदर थ्री एक्स पूछा है, टू एक्स पूछा है, क्या पूछा है। तो ये लास्ट में जो चीज़ लिखी है इसे अंडरलाइन करके पढ़ना कि x plus y by z की वैल्यू हमें निकालनी है, के की वैल्यू नहीं निकालनी है। कई बार के की वैल्यू टिक करके आ जाते लोग, अगर ऑप्शन के अंदर दिख गया तो कुछ लोग करके ही आएंगे फॉर श्योर। तो इसके अंदर हम सबसे पहले क्या करते हैं, ये देखो ये तीन इक्वेशंस दी हुई है, इसके नॉन जीरो सॉल्यूशंस बोले, नॉन जीरो सॉल्यूशन है तो फिर हम बोलते हैं capital D is equal to zero हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं कि सबसे पहले तो या तो capital D is equal to zero कर लेते हैं, या फिर ऊपर वाले जो दो इक्वेशन है उन्हें हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से सॉल्व करते हैं। देखो कैपिटल ऑफ डी जीरो करना तो ईजी है बहुत, बाकी ऊपर के क्वेश्चन में मैंने वही करवाया था। तो दूसरा मेथड देखते हैं इसके अंदर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला। तो हमने क्या किया, जो इक्वेशन वन है इसे वन मान लो, इसे टू मान लो और इसे थ्री मान लो। तो हमने वन और थ्री के साथ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन जैसे मैंने पहले बताया था कि ये क्या हो जाएगा, एक्स डिवाइडेड बाय, अब ये वाली और ये वाली इक्वेशन है हमारी, तो हम बोलते हैं कि इसके अंदर क्या कोफिशिएंट है उसका डिटर्मिनेंट, यानी कि वन थ्री वन थ्री, इसका डिटर्मिनेंट निकाल दिया, इसका निकाला तो ये आ गया हमारा थ्री माइनस थ्री।
तो x divided by three minus three is equal to y divided by nine minus three is equal to z divided by one minus three, ये चीज़ हो जाएगी। दिस इज इक्वल टू कुछ भी मान सकते हैं, लैम्डा मान लो, के मान लो, के तो देखो क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है, तो हम ज़्यादातर क्या करते हैं ऐसी चीज़ मानते हैं जो कि क्वेश्चन में नहीं दी हुई। क्वेश्चन में ज़्यादातर मैथ्स के अंदर टी और लैम्डा नहीं दिया होता, लेकिन फिजिक्स में टी ज़्यादा यूज़ मत करना क्योंकि उसके अंदर टाइम वगैरह होता है तो उससे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसके अंदर लैम्डा हमने यूज़ कर लिया, ठीक है। This is equal to lambda, तो हम बोलते हैं कि x by zero is equal to y by six is equal to z by minus two, this is equal to lambda. तो एक्स क्या आ गया हमारा, एक्स तो हमारा जीरो ही आ गया क्योंकि x is equal to zero into lambda, तो मतलब कि एक्स हमारी जीरो आ गई वैल्यू, वाई की वैल्यू आ गई सिक्स लैम्डा और जेड की वैल्यू आ गई हमारी माइनस टू लैम्डा। ये तीन वैल्यू आ गई, इसे मार्क करके रखना है, मतलब ये वाला जो लास्ट में लैम्डा की वैल्यू निकल जाएगी तो इसके अंदर हम डाल के एक्स, वाई और जेड की वैल्यू निकाल सकते हैं। अब हम क्या करते हैं, इसी चीज़ को सब्सटीट्यूट करते हैं सेकंड वाले इक्वेशन के अंदर, यानी कि एक्स को जीरो डाल दिया, सेकंड वाली इक्वेशन क्या थी कि, अ, x plus three y plus k square z, x plus three y तो three into six lambda plus k square z था, k square into minus two lambda, ये चीज़ आ गई। दिस इज इक्वल टू क्या बोला हुआ है हमें, जीरो, तो this is equal to zero. अब के एक वेरिएबल है, लैम्डा है और लैम्डा है, तो हमने बोला eighteen lambda plus minus two k square into lambda is equal to zero. तो या तो ये हो सकता है कि लैम्डा की वैल्यू जीरो आ जाए, लेकिन अगर लैम्डा की वैल्यू जीरो आ गई तो देखो क्वेश्चन के अंदर क्या बोला था, हर चीज़ क्वेश्चन के अंदर हर चीज़ का एक रीजन रहता है कि non zero solution of x y z. अगर लैम्डा की वैल्यू जीरो आ गई तो एक्स वाई जेड तीनों जीरो हो जाएगा, जिसको हमें क्वेश्चन के अंदर मना किया हुआ है कि नॉन जीरो सॉल्यूशन नहीं होना चाहिए। तो हम बोलते हैं कि eighteen minus two k square multiply by lambda is equal to zero था, लैम्डा जीरो नहीं हो सकता तो फिर मतलब ये जो ब्रैकेट के अंदर वाली चीज़ है वही जीरो होगी। तो इससे हमारा आ गया के स्क्वायर की वैल्यू आ गई नाइन, तो के की वैल्यू आ गई हमारी प्लस माइनस थ्री। अब के की वैल्यू प्लस माइनस थ्री है, देखो प्लस माइनस थ्री आ रही है। अब ऑप्शन के अंदर हमें क्वेश्चन के जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि x plus y by z की वैल्यू पूछी है, कई लोग के की वैल्यू निकालेगा और टिक करके आ जाएगा प्लस माइनस थ्री के अंदर से, ठीक है, वो नहीं करना हमें, हमें x plus y by z पूछा है, x plus y by z, k की वैल्यू आ गई प्लस माइनस थ्री, एक्स तो हमारा जीरो था, ठीक है, क्वेश्चन के अंदर स्टार्टिंग में हमने निकाला था एक्स जीरो है, वाई हमारा क्या है सिक्स लैम्डा और जेड है हमारा माइनस टू लैम्डा, तो zero plus six lambda divided by minus two lambda, तो इसकी वैल्यू आ गई हमारी माइनस थ्री। अब देखो के की वैल्यू वैसे निकालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी बिल्कुल भी, क्योंकि हमें एक्स वाई और जेड जब लैम्डा के टर्म्स में मिल गए तो हमको लैम्डा तो निकालना ही नहीं है। जब हमने x plus y by z निकाला तो लैम्डा से लैम्डा कट ही गया, तो जो के वाला स्टेप था वो करने की ज़रूरत ही नहीं थी। लेकिन अगर क्वेश्चन में के भी पूछा होता कि x plus y by z plus k बता दो या फिर प्लस मॉड ऑफ के बता दो, ऐसा कुछ पूछ लिया होता तो हमारा क्या आ जाता, उसके अंदर थ्री ऐड हो जाता जब मॉड ऑफ के ऐड करने को बोला है। तो इसके अंदर जो के की जो हमने एफर्ट निकाले के निकालने के लिए, वैसे तो तीन लाइन ही थी, तीन चार लाइन ही थी, लेकिन वो वाले एफर्ट्स हमें निकालने की ज़रूरत ही नहीं थी। ये रहता है प्रेजेंस ऑफ माइंड। अगर प्रेजेंस ऑफ माइंड पेपर के अंदर बहुत अच्छा है तो टाइम भी बहुत बचेगा और क्वेश्चन भी ढंग से और सही सही सॉल्व होएगा बिना सिली मिस्टेक्स के। तो इसके बाद चलो आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पे।
इसके अंदर बोला था वैल्यू ऑफ लैम्डा और mu for which the system of linear equations x plus y plus z is equal to two, x plus two y plus three z is equal to five और लास्ट इक्वेशन दी हुई है x plus three y plus lambda z is equal to mu. तो लास्ट इक्वेशन के अंदर हमें दो वेरिएबल दे दिए, एक तो लैम्डा और एक म्यू। इसके अंदर बोला हैज इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस, तो लैम्डा और म्यू की वैल्यू क्या होगी? अब इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस बोला है तो इसका मतलब कैपिटल डी भी जीरो है और d x d y d z ये तीनों के तीनों भी जीरो है। तो हम बोलते हैं सबसे पहले कैपिटल डी लिखने के लिए, सबसे पहले तो डिटर्मिनेंट लिखने के लिए क्या करते हैं हम, दो डंडे खींचते हैं, तो दो डंडे खींच लिया। अब इसके अंदर एलिमेंट्स कौन से कौन से हो गए? एलिमेंट्स हो गए इसके कोफिशिएंट्स, एक्स वाई और जेड के कोफिशिएंट्स। तो कोफिशिएंट्स क्या क्या है देखो, वन वन वन, दूसरी वाली इक्वेशन में वन टू थ्री, तीसरी वाली इक्वेशन में वन थ्री और लैम्डा, ये जीरो होना चाहिए। इससे हमारा लैम्डा डायरेक्ट निकल गया। देखो लैम्डा क्या निकल जाएगा, इसको जब हमने सॉल्व किया तो ये आ जाता है one multiply by two lambda minus nine minus one multiply by lambda minus three plus one multiply by three minus two, this is equal to zero है। अब इसको और सिंप्लीफाई करते हैं तो आ जाता है हमारा two lambda minus nine minus lambda plus three plus one is equal to zero. इसे और सिंप्लीफाई करके लिखते हैं लैम्डा वाली अलग और इंटीजर वाली अलग, तो ये हो जाता है lambda minus five is equal to zero. तो लैम्डा की वैल्यू इससे आ जाती है हमारी फाइव, लैम्डा की वैल्यू फाइव आ गई। ऑप्शन के अंदर देख लो, अगर सिर्फ एक ही फाइव दे रखा होता तो हमारा डायरेक्ट हमें एक म्यू निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ती। देखो फाइव आ गया और फाइव आ गया, ए कट गया हमारा और डी कट गया, बी और सी बचा, इसके अंदर म्यू निकालते हैं। म्यू निकालने के लिए क्या है, डी एक्स, डी वाई और डी जेड, ये तीनों के तीनों जीरो होने पड़ेंगे। तो डी एक्स के लिए हम सबसे पहले डी एक्स के लिए निकाल लेते हैं। तो डी एक्स के लिए हमने क्या किया, सबसे पहले दो डंडे खींचे। अब जो एलिमेंट्स इसके अंदर थे, मतलब कि जो एलिमेंट्स डी के अंदर थे, ये, ये सारे के सारे हैं, मतलब ये नौ एलिमेंट्स, उन्हें हमने यहाँ से उठा के सेम टू सेम यहाँ पे आके पटक दिया। अब डी एक्स बोला है तो हमारा जो फर्स्ट रो है वो कट जाएगा और उसकी जगह आ जाएगी हमारे जो बा-, बाद में एलिमेंट्स दिए इक्वल टू के वो, यानी कि टू फाइव और म्यू। तो यहाँ लिख लिया हमने टू फाइव और म्यू। अब एक चीज़ ऐसा भी कर सकते थे, देखो d x d y d z ये तीनों के तीनों जीरो होने पड़ेंगे, तो जो भी सबसे ईजी लगे, मतलब जिसके अंदर भी सबसे ज़्यादा मुश्किल टर्म्स है वो वाली हटा दो। जैसे डी जेड निकालते तो लैम्डा हट जाता, थ्री हट जाता, वन हट जाता, तो हमारा कैलकुलेशन बहुत ईजी हो जाता है। लेकिन इससे ज़्यादा टाइम का ही फ़र्क नहीं पड़ता, कुछ सेकंड्स का ही फ़र्क पड़ता है। अगर बहुत ऐसा है कि तुम्हें दो दो सेकंड भी बचानी है तो फिर तुम वैसे कर सकते हो, वो तो दिमाग लगाना रहता है पेपर के बीच में ही। तो फिर डी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, कुछ भी करो आंसर सेम ही आना है, तो डी एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारी two multiply by two lambda minus nine minus one multiply by five lambda minus three mu plus one multiply by fifteen minus, ठीक है, इसे सिंप्लीफाई करते हैं तो two multiply by two lambda minus nine मतलब कि फोर लैम्डा माइनस एटीन, फिर ये हो जाएगा minus five lambda plus three mu.
plus fifteen multiply by minus मतलब माइनस टू म्यू, ये आ गया। अब लैम्डा की वैल्यू हमें पता है, ठीक है, म्यू की वैल्यू हमें नहीं पता, तो इसे जब सिंप्लीफाई हमने किया तो हमारे पास minus lambda plus mu minus three is equal to zero आ रहा है। अब लैम्डा की वैल्यू हमें क्या पता थी, फाइव, तो हम बोलते हैं कि mu is equal to three plus lambda यानी कि three plus five that is equal to eight, तो म्यू की वैल्यू आ गई हमारी एट। तो अब देखते हैं ऑप्शन के अंदर ये दिया हुआ है क्या फाइव और एट, हाँ ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ है हमें फाइव और eight are the respective value of lambda and mu, तो हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा और ऑप्शन सी गलत हो जाएगा क्योंकि इसके अंदर सेवन दिया हुआ था। तो अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर क्या फिर से linear equation दी हुई है तीन, एक ये, एक ये और एक ये। इसके अंदर देखो ए बी सी ये तीन वेरिएबल्स है, वो यहाँ पे भी दिए हुए और यहाँ पर भी दिए हुए हैं, ए बी सी दिए हुए, और हमें इन ए बी सी के अंदर ही रिलेशन पूछा है कि इन तीनों का रिलेशन क्या रहेगा। ये बोला हुआ है कि A B C real number है और नॉन जीरो डिस्टिंक्ट नंबर है। अब इससे पूछा है कि नॉन जीरो सॉल्यूशन चाहिए तो फिर ए बी सी की वैल्यू क्या होगी, क्या वो A B, A B C H P में हो गए, ए पी में हो गए, जी पी में हो गए, या उन तीनों का सम जीरो होगा, ये चीज़ पूछी है। अब नॉन जीरो सॉल्यूशन के लिए हम क्या बोलते हैं, कैपिटल डी हमारा जीरो होना चाहिए। कैपिटल डी जीरो होने के लिए सबसे पहले हम कैपिटल डी लिखते हैं, तो कैपिटल डी क्या हो जाएगा हमारा, सबसे पहले हम क्या करते हैं दो डंडे खींचते हैं, तो ये दो डंडे हमने खींच लिए। अब इसके अंदर एलिमेंट्स क्या आएंगे जो कि इसके कोफिशिएंट्स हैं, यानी कि टू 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 एक्स के आ गए, वाई के आ गए two A three B four C और जेड के आ गए हमारे ए बी सी। तो हम क्या बोलते हैं इसके अंदर टू बाहर निकाल देते हैं, तो ये हमारा टू बाहर आ सकता है, या फिर डायरेक्टली ट्रांसफॉर्मेशन कर देते हैं, टू बाहर निकालने की जरूरत भी नहीं है। तो ट्रांसफॉर्मेशन हमने क्या की जिससे कि कैलकुलेशन ईजी हो जाए, हमने बोला are to को लिख लेते हैं R two minus R one और आर थ्री को लिख देते हैं R three minus R one. इससे क्या होगा, ये वाला एलिमेंट और ये वाला एलिमेंट हमारा जीरो जीरो हो जाएगा, तो फिर इसे खोलने में ईजी रहेगा। तो हम बोलते हैं कि डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, डी की वैल्यू, डी की वैल्यू हमारी हो जाएगी, सबसे पहले तो दो खड़े डंडे जैसे कि पहले बनाए थे हमने वो, अब रो वन तो एग्जैक्टली सेम है तो हमने वही लिख लिया टू, टू ए और ए, लेकिन रो टू और रो थ्री को हमने चेंज करना पड़ेगा। तो रो टू और रो थ्री को हमने ट्रांसफॉर्म किया, रो टू को लिख देंगे row two minus row one, यानी कि टू माइनस टू ये जीरो हो गया, ये हो गया हमारा three B minus two A और ये हो गया हमारा B minus A. Similarly third row के अंदर ये जीरो हो गया, ये हो गया four C minus two A और ये हो गया सी माइनस ए। ठीक है, अब इसे खोल देते हैं हम किसके अलॉन्ग, कॉलम वन के अलॉन्ग खोल देते हैं। तो हम बोलते हैं कि इसके डिटर्मिनेंट की वैल्यू आ जाती है हमारी two multiply by three B minus two A multiply by C minus A minus B minus A multiply by four C minus, ठीक है, ये आ जाती है हमारी फाइनल वैल्यू इसके डिटर्मिनेंट की। अब इसे और ओपन करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, हमारे पास आ जाता है two times of minus B C plus two C A minus A B is equal to zero. इसे बस क्या किया है, इसे इस ब्रैकेट और इस ब्रैकेट को खोला है, फिर इस ब्रैकेट और इस ब्रैकेट को खोला है, इसके अंदर जो कॉमन टर्म्स है उन्हें माइनस कर दिया है, और टू तो हमारा बाहर था, वो बाहर ही है, तो टू को हटा भी सकते थे हम। अब हमने क्या किया, इन सारी टर्म्स को डिवाइड किससे किया, टू ए बी सी से। अब टू से डिवाइड करो या मत करो, क्योंकि टू से टू तो जीरो से कट ही जाएगा। टू ए बी सी से जब हमने डिवाइड किया तो हमने बोला कि इसकी वैल्यू आ जाती है two by B is equal to one by A plus one by C. अब ये वाली चीज़ किसकी होती है, अगर ए बी सी हमारे एच पी में है तो, तो इसका मतलब ए बी सी हमारे एच पी के अंदर हो गए, ए बी सी हमारे एच पी के अंदर हो गए, तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि one by A, one by B और वन बाय सी ये तीनों हमारे ए पी के अंदर हो गए। अब एच पी और ए पी ये, ये है हमारे एच पी के अंदर और ये है हमारे ए पी के अंदर। या तो ऑप्शन में ये दिया हो कि ए बी सी हमारे एच पी में, या फिर ये दिया हो कि one by A, one by B और वन बाय सी हमारे ए पी के अंदर है, दोनों से हमारा करेक्ट होगा। तो देख लेते हैं इसके अंदर ऑप्शन के अंदर क्या दिया हुआ है। ऑप्शन के अंदर दिया हुआ है कि one by A, one by B और वन बाय सी ए पी के अंदर, तो ऑप्शन ए सही हो गया। अगर ये मल्टीपल चॉइस करेक्ट रह जाता, मतलब कि किसी भी एग्जाम में एडवांस में रह जाता और उसके अंदर एक और ऑप्शन दिया होता कि A B C are in, यहाँ पे जी पी की जगह एच पी लिख दिया होता, तो ये वाला ऑप्शन भी सही होता, लेकिन इसके अंदर नहीं दिया, मेंस के अंदर सिंगल चॉइस करेक्ट है ये वाला, तो फिर हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर एट पे। इसके अंदर बोला है for which of the following ordered pair, मतलब कि ऑर्डर्ड पेयर क्या दिया हुआ है, म्यू दिया हुआ है और डेल्टा दिया हुआ है। म्यू और डेल्टा की क्या क्या वैल्यू होगी जिससे कि ये सिस्टम ऑफ linear equation हमारा इनकंसिस्टेंट रहेगा। इनकंसिस्टेंट मतलब कि इसके सॉल्यूशन नहीं रहेंगे। उसके लिए क्या होता है, capital D is equal to zero हो जाए और डी एक्स, डी वाई और डी जेड ये तीनों के तीनों अगर हो गए हमारे, तीनों के तीनों जीरो हो गए तो फिर इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएगा। तो इसका मतलब इस वाले के अंदर हमें इन तीनों में से कोई एक ऐसा होना चाहिए जो कि जीरो नहीं है, ठीक है, तब इनकंसिस्टेंट वैल्यू आ जाएगी इसकी। तो हम बोलते हैं सबसे पहले कैपिटल डी को जीरो करना है। अब कैपिटल डी तो जीरो ही होगा क्योंकि इसके अंदर नॉर्मल टर्म्स ही दिए हुए, कोई भी वेरिएबल नहीं दिया हुआ। लेकिन हमें ये याद रखना है कि हमारा जो डी एक्स, डी वाई और डी जेड है ये हमारा जीरो नहीं होना। तो हम ये बोलते हैं D X, D Y, D Z को जीरो नहीं होना, बस यही चेक कर लेते हैं। इसके अंदर capital D is equal to zero भी चेक कर सकते हैं, लेकिन वो वेस्ट ऑफ टाइम है क्योंकि अगर वो जीरो नहीं हुआ तो फिर तो मतलब क्वेश्चन ही गलत हो जाएगा, तो चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सीधा डी एक्स, डी वाई और डी जेड पे जंप मारते हैं। तो डी एक्स, डी वाई और डी जेड में से अगर एक भी ऐसा नहीं हुआ कि वो जीरो नहीं है, मतलब कि तीनों के तीनों अगर जीरो हुए तो फिर नो सॉल्यूशन, अगर एक भी ऐसा हो गया कि वो जीरो नहीं है तो फिर हमारे सॉल्यूशन आ जाएंगे। तो हम किसी एक को भी कर देंगे ना तो भी उसका आंसर सही आएगा। तो हम सबसे पहले डी एक्स को कर देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसके डिटर्मिनेंट के लिए हमने दो खड़ी डंडी बनाई। अब इसके अंदर एलिमेंट्स लिख दिए। एलिमेंट्स कौन से, एक्स का कोफिशिएंट नहीं लिखेंगे, वाई का लिख देंगे टू, जेड का लिख देंगे थ्री, यहाँ पे फोर और फाइव, यहाँ पे फोर और फोर, और इसकी जगह लिख देंगे हम वन, म्यू और डेल्टा। अब इसको कर देंगे हम ओपन। इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या आ जाएगी ओपन करके, ये आ जाएगी one multiply by sixteen minus twenty, minus two multiply by four mu minus five delta, फिर plus three multiply by four mu minus four delta, ये चीज़ आ गई। अब इसको हम और सिंप्लीफाई करते हैं तो minus four minus eight mu plus ten delta plus twelve mu minus twelve delta, ये आ गया। अब इसे और लास्ट सिंप्लीफाई करते हैं तो एक इक्वेशन बन जाती है जो कि हो जाती है minus four plus four mu minus two delta, ये हो जाती है और ये हमें नॉट इक्वल टू ज़ीरो करना है। तो इसका मतलब ये नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, यानी कि four mu minus two delta हमारा फोर नहीं होना चाहिए जब हम फोर को उस साइड लेके गए। तो इसके अंदर जितने भी ऑर्डर्ड पेयर दे दे रखे यानी कि one zero four six three four और फोर थ्री, इनको डाल के देखते हैं। सबसे पहले वन जीरो डाला, वन जीरो डाला तो ये फोर ही आ गया, तो ऑप्शन ए हमारा हट गया। बी यानी कि फोर सिक्स, फोर सिक्स डाला तो ये हो गया हमारा फोर इंटू फोर सिक्सटीन और six into two twelve, sixteen minus twelve हमारा फोर हो गया, तो ये वाला ऑप्शन भी हमारा हट गया। थर्ड ऑप्शन है थ्री फोर, थ्री फोर यानी कि यहाँ थ्री डाला यहाँ फोर, मतलब कि twelve minus four into two eight, twelve minus eight ये भी फोर हो गया, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया हमारा। और ऑप्शन डी यानी कि फोर थ्री, फोर थ्री डाला तो four into four sixteen minus three into two six, तो ये टेन है। तो मतलब कि ऑप्शन डी के अलावा सारे ऑप्शन हमारे हट गए और ऑप्शन डी हमारा डी एक्स के अंदर सेटिस्फाई कर रहा है, तो हमें डी वाई और डी जेड चेक करने की जरूरत ही नहीं पड़ी और हमारा फाइनल आंसर डी आ गया, यानी कि फोर और थ्री। म्यू की वैल्यू फोर, डेल्टा की वैल्यू थ्री पे इसके इनकंसिस्टेंट सॉल्यूशन रह गए, बाकी के अंदर हमारे इसके अंदर इनकंसिस्टेंट सॉल्यूशन नहीं रह गए। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन पे। इसके अंदर ये बोला कि सिस्टम ऑफ linear equation में फिर से तीन इक्वेशन दे दी, जिसके अंदर हमारा वेरिएबल है लैम्डा, लैम्डा और लैम्डा, तीन बार आ रहा है सेम वेरिएबल। तो हम इसके अंदर क्या करते हैं, सबसे पहले कैपिटल डी को जीरो कर देते हैं, क्योंकि ऑप्शन के अंदर देखो या तो दिया हुआ है नो सॉल्यूशन या दिया हुआ है इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन। लैम्डा की क्या क्या वैल्यू रहेगी जब इनफाइनाइट वैल्यू सॉल्यूशन आएगा और नो सॉल्यूशन आएंगे, ठीक है। तो हमें क्या करना है, D X D Y D Z निकालना है और कैपिटल डी निकालना है। तो सबसे पहले हमने कैपिटल डी निकाला, कैपिटल डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, सबसे पहले डिटर्मिनेंट लिखने के लिए दो डंडे खड़े कर दिए, आजू और बाजू। अब बीच में हम लिखते हैं इसके कोफिशिएंट्स, यानी कि लैम्डा टू और टू, फिर टू लैम्डा थ्री और फाइव, लास्ट में हो जाएगा फोर लैम्डा और सिक्स, ठीक है। ये हो गया हमारा कैपिटल डी। ये हमारा जीरो होना ही पड़ेगा, चाहे जीरो हो या फिर जीरो ना हो डी एक्स, मतलब कि चाहे सॉल्यूशन आए या फिर इनफाइनाइट वैल्यू सॉल्यूशन आए, कैपिटल डी को तो जीरो होना ही पड़ेगा। तो हम बोलते हैं कैपिटल डी को जीरो करने के लिए इसे हमने खोल दिया, तो ये आ गया हमारा lambda into eighteen minus five lambda, ठीक है। फिर आ जाता है minus two times of twelve lambda minus twenty, सही जा रहा हूँ, plus two times of two lambda square minus twelve. अब इसको कुछ नहीं करना, नॉर्मली बच्चों की तरह खोल देना है और फिर सिंप्लीफाई करके इसकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी जो कि बनती है lambda square minus six lambda plus sixteen.
इसका देखो ध्यान से देखोगे तो फैक्टराइजेशन हो रहा है। फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा हमारा, माइनस को हम हटा दो, this is equal to zero करना है हमें, तो हम बोलते हैं कि माइनस से दोनों साइड मल्टीप्लाई किया हमने तो फिर माइनस हट गया और फिर फैक्टराइजेशन के बाद बचा हमारा lambda plus eight multiply by lambda minus two. तो लैम्डा की दो वैल्यूज आ गई, एक तो lambda is equal to minus eight और lambda is equal to plus two. ये दो सॉल्यूशंस आ गए हमारे लैम्डा के। अब इन दोनों में से कब हमारा इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशंस होगा और कब हमारा नो सॉल्यूशंस होगा, उसके लिए हम देखते हैं डीएक्स। डीएक्स निकालने के लिए हम क्या करते हैं, दो स्टार्टिंग में खड़े डंडे किए। अब इसके अंदर सारे एलिमेंट्स वो वाले लिख देंगे जो कि डी के अंदर थे। तो ये नौ के नौ एलिमेंट्स हमने उठाए और नौ के नौ एलिमेंट्स उठा के यहाँ पे हमने ला के पटक दिए। अब लेकिन इसके अंदर डी एक्स बोला हुआ है, तो डी एक्स बोला हुआ है तो हम फर्स्ट वाली रो को हटा देते हैं। फर्स्ट वाली रो के अंदर हम वो सारे एलिमेंट्स डाल देते हैं जो कि इक्वल टू के बाद है। तो इक्वल टू के बाद क्या है हमारा फाइव, एट और टेन। तो डी एक्स की वैल्यू हमारी ये आ जाएगी। इसे भी हम खोल देते हैं तो हमारा आ जाता है two multiply by fifty minus forty eight minus two multiply by thirty minus eight lambda plus two multiply by eighteen minus five lambda. ठीक है, फिर इसको फिर से बच्चों की तरह से सॉल्व करते, खोलते ब्रैकेट वगैरह, तो आ जाता है हमारा four minus sixty plus sixteen lambda plus thirty six minus ten lambda. और इसे और सिंप्लीफाई करते हैं फिर हम, तो हमारा फाइनली आ जाता है minus twenty plus six lambda. ठीक है, हमने क्या किया, sixteen lambda minus ten lambda six lambda आ गया और बाकी इंटीजर वालों को अलग कर दिया तो यहाँ माइनस ट्वेंटी आ गया। अगर हमें ऑप्शन दिए हुए थे माइनस एट और प्लस टू, मतलब लैम्डा की दो वैल्यूज आ रही थी माइनस एट और प्लस टू, जब हम प्लस टू डालते हैं तो फिर इसकी वैल्यू जीरो नहीं हो रही, और अगर हम माइनस एट डालते हैं तो भी इसकी वैल्यू जीरो नहीं हो रही। तो हम ये बोलते हैं कि दोनों के दोनों के अंदर हमारे नो सॉल्यूशन आ रहे हैं। तो अगर ऑप्शन के अंदर लैम्डा की वैल्यू माइनस एट पे नो सॉल्यूशन दिया तो भी सही है और प्लस टू पे नो सॉल्यूशन दिया तो भी सही है। मतलब कि ऑप्शन ए तो सही है क्योंकि no solution lambda is equal to two पे दिया है। अब no solution lambda is equal to minus eight पे भी दिया होता वो भी सही होता है, लेकिन यहाँ माइनस एट नहीं प्लस एट है और यहाँ पे यूनिक सॉल्यूशन बोल दिया तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत और ये भी गलत। मतलब option A is our final answer. तो अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर टेन पे। इसके अंदर बोला इफ फॉर सम अल्फा और बीटा, ये दोनों के दोनों रियल नंबर है, the intersection of the three planes, मतलब ये तीन इक्वेशन दी हुई है हमें, इनका जो इंटरसेक्शन है मतलब कि तीनों की तीनों इक्वेशन, मतलब तीनों की तीनों इक्वेशंस सॉल्व होनी पड़ेगी, इससे सेटिस्फाई होनी पड़ेगी क्योंकि इन तीनों का इंटरसेक्शन है तो तीनों के तीनों पे वो सॉल्व होगी हमारी। Is a line in R three. Are three जब भी दिया ना, देखो एक बार ना क्वेश्चन आया था मेंस के अंदर, आर थ्री दे दिया, आर की पावर थ्री, और किसी को पता नहीं था कि आर थ्री क्या है, लेकिन आर थ्री सोचने की जरूरत ही नहीं थी। आर थ्री मतलब three D, three D plane, R three मतलब three D space. Then alpha plus beta is equal to, ये पूछा है। आर थ्री को नेग्लेक्ट करो, थ्री डी स्पेस है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा ज़्यादा। Then alpha plus beta is equal to, alpha की वैल्यू निकालनी है, बीटा की वैल्यू निकालनी है, वो क्या हो जाएगी हमारी।
अब ये देखो क्वेश्चन सेम है लेकिन इसे फ्रेम अलग तरीके से किया हुआ है ताकि लोग डर जाए कि प्लेन्स भी दे दिया भाई, ये तो वेक्टर थ्री डी भी आ गया, डिटर्मिनेंट्स भी आ गया, सब कुछ मिक्स करके दे दिया इन्होंने, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ डिटर्मिनेंट से बस क्वेश्चन फ्रेम अलग से किया है। तो इसके अंदर भी हमें मतलब कि सॉल्यूशन इनफाइनाइट ये तीन प्लेन्स बोली है और इनका इंटरसेक्शन हमें बोला है, तो मतलब इसका सॉल्यूशन आएगा, ठीक है। सॉल्यूशन आएगा तो हम बोलते हैं capital D is equal to zero करते हैं। तो capital D is equal to zero करने के लिए सबसे पहले कैपिटल डी के अंदर लिखते हैं, हम डिटर्मिनेंट बनाते हैं। तो सबसे पहले दो खड़े डंडे किए, फिर इसके जो कोफिशिएंट्स है वो लिख दिए जो कि हम अभी तक करते हैं। तो एक्स के कोफिशिएंट वन वन वन, वाई के हो गए फोर सेवन फाइव और जेड के हो गए हमारे माइनस टू माइनस फाइव और अल्फा। ये हो गया हमारा कैपिटल डी, इसको हमें जीरो करना है। तो जब हम इसको सॉल्व करते हैं, मतलब कि इसको खोलते हैं डिटर्मिनेंट को, तो ये आ जाता है हमारा one multiply by seven alpha plus twenty five minus four times of alpha plus five minus two times of five minus seven. इसको हमें जीरो करना है। इसे और हम खोल देते हैं तो ये आ जाता है हमारा finally three alpha plus nine is equal to zero. तो अल्फा की वैल्यू इससे आ जाती है हमारी माइनस थ्री, अल्फा की वैल्यू माइनस थ्री आ गई। अब हम क्या करेंगे, इसको डी एक्स डी वाई और डी जेड निकालेंगे। अब D x D Y D Z निकाल तो देंगे, अब वो जीरो हो गए या नहीं हो गए वो हमें नहीं पता। देखो तीन प्लेन दिया हुआ है ना, तीन प्लेन के कुछ भी हो सकते हैं, या तो तीनों के तीनों प्लेन के जो इंटरसेक्शन है वो एक लाइन होगी, मतलब उस लाइन के अराउंड ही वो तीन प्लेन घुमा दिए, या तो वो हो सकता है, या फिर एक स्पेसिफिक पॉइंट भी हो सकता है। जैसे क्यूब मान लो, क्यूब के अंदर कोई भी कॉर्नर मान लो, उस कॉर्नर से टच्ड कितने हमारे साइड से, तीन साइड से, तो फिर वो तीन प्लेन्स हो गए। तो एक पॉइंट भी आ सकता है, एक पॉइंट आया यानी कि यूनिक सॉल्यूशन, ठीक है। दूसरी चीज आ सकती है हमारी एक लाइन यानी कि infinite many solution, no solution मतलब कि तीनों के तीनों प्लेन जा रहे हैं लेकिन कहीं इंटरसेक्ट नहीं कर रहे, तो तब आ जाता है नो सॉल्यूशन। बस यही इसके अंदर दिया था। इसके अंदर क्वेश्चन में बोला है इज अ लाइन, ठीक है, लाइन बोला है। तो स्टार्टिंग में जब हम क्वेश्चन पढ़ रहे हैं ना, ऐसी चीज़ों को अंडरलाइन कर दो। तो ये बोला है कि लाइन है, लाइन मतलब कि infinite many solution, infinite many solution यानी कि कैपिटल डी भी जीरो और D X D Y D Z ये तीनों के तीनों भी जीरो। तो सबसे पहले हम डी एक्स लिखते हैं। डी एक्स के लिए क्या किया हमने, डी एक्स के लिए भी हमने सबसे पहले दो डंडे खींचे। अब इसके अंदर जो भी एलिमेंट्स डी के अंदर थे वो हमने उठाए और वो कॉपी करके हमने यहाँ पे लाके पटक दिए। अब इसके अंदर डी एक्स बोला था तो हम फर्स्ट वाले एलिमेंट हटा देते, मतलब एक्स के कोफिशिएंट्स हटा दिए, उसकी जगह इक्वल टू के बाद वाले जो टर्म्स थे वो लिख दिए। तो हमने लिखा वन बीटा और फाइव, तो यहाँ वन आ जाएगा, यहाँ बीटा आ जाएगा और यहाँ फाइव आ जाएगा। अब अल्फा को यहाँ पर भी चेंज कर सकते हो या फिर लास्ट में भी चेंज कर सकते हो, लेकिन ये हमारा जीरो ही होना पड़ेगा, ठीक है। सिमिलरली डी वाई भी हम ऐसे ही लिख देंगे। तो जब हम डी वाई लिखते हैं तो डी वाई को लिखने के लिए भी हम सबसे पहले ये दो डंडे खड़े करते हैं, फिर उसके बाद जितने भी एलिमेंट्स हमारे डी के अंदर थे वैसे के वैसे ही एलिमेंट्स हम सारे के सारे इसके अंदर लिख देंगे। और फिर तो डी वाई पूछा है तो हम बोलेंगे कि वाई एलिमेंट के कोफिशिएंट यानी कि ये वाले हटा दो और इसकी जगह लिख दो हम one beta five. Similarly D Z के साथ करेंगे हम। जब डी जेड के साथ किया, मतलब एक के साथ करके भी शायद हो सकता है कि आंसर आ जाए, एक के साथ नहीं आया तो दूसरा वाला ट्राई करना पड़ेगा, वरना कोई दिक्कत की बात नहीं है।
तो इसके अंदर हमने बोला वन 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 आ गया, दूसरा आ गया हमारा, आगे आ गया फोर सेवन फाइव और लास्ट में आ गया वन बीटा और फाइव, ठीक है। ये सारे हमारे आ गए इसके terms. D x D Y D Z आ गया, इन तीनों के तीनों की वैल्यू हमारी जीरो और इसकी भी वैल्यू हमारी जीरो होगी। तो इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो हमारा आता है thirteen minus beta is equal to zero, यानी कि इससे बीटा की वैल्यू आ गई हमारी थर्टीन। अब बीटा की वैल्यू थर्टीन आ गई, अल्फा की वैल्यू माइनस थ्री आ गई। क्वेश्चन के अंदर पूछा अल्फा प्लस बीटा, यानी कि minus three plus thirteen that is equal to ten. तो हमारा आंसर आ जाएगा इसके अंदर option C that is equal to ten. तो अब करेंगे हम क्वेश्चन नंबर इलेवन। इसके अंदर भी हमें तीन इक्वेशंस दी हुई है, seven x plus six y minus two z is equal to zero, फिर three x plus four y plus two z is equal to zero और लास्ट इक्वेशन है x minus two y minus six z is equal to zero. और ऑप्शन में पूछा इसके कितना क्या होगा, infinitely many solutions x y z के satisfying y is equal to two z, infinitely many solution x y z के satisfying x is equal to two z, C option है नो सॉल्यूशन और डी है ओनली ट्रिवियल सॉल्यूशन। तो देखो इसको करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे जीरो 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 दिया हुआ है तो हमें ये पता है कि डी एक्स डी वाई और डी जेड ये तीनों के तीनों जीरो हो जाएगी क्योंकि डिटर्मिनेंट के अंदर तीन एलिमेंट्स लगातार जीरो आ गए, तो उसके अबाउट खोलेंगे तो जीरो ही आ गया। तो ये चीज़ हम माइंड के अंदर रखेंगे कि D x D Y D Z zero है। अब अगर कैपिटल डी हमारा जीरो आ गया तो हम बोल देंगे इसके इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस है, और वो किस पे होते हैं वो भी हम देख लेंगे। तो हम सबसे पहले इसका डी निकालते हैं। डी निकालने के लिए हमने क्या किया, सबसे पहले दो डंडे खींचे। डी के लिए क्या करता है, डिटर्मिनेंट के लिए दो डंडे खींचते हैं। फिर इसके बाद इनके जो कोफिशिएंट्स है यानी कि एक्स वाई और जेड के जो कोफिशिएंट्स है वो सारे हमने यहाँ लिख दिए, जो कि है हमारे सेवन सिक्स माइनस टू, फिर थ्री फोर टू, फिर वन माइनस टू और माइनस सिक्स, ठीक है। अब ये निकालते कि ये क्या होगा, तो seven multiply by minus twenty four plus four minus six multiply by minus eighteen minus two, फिर minus two multiply by minus six minus four. तो ये हमारा हो जाता है in total seven into minus twenty that is equal to minus one forty, फिर minus twenty into minus six ये हो जाता है one twenty plus one twenty, और यहाँ पर आ जाएगा हमारा minus two into minus ten, तो ये हो गया हमारा प्लस ट्वेंटी। तो ये आ गया हमारा फाइनल जीरो। तो डी हमारा जीरो आ गया, डी एक्स डी वाई और डी जेड ये हमें पता है ये जीरो हो गया क्योंकि इक्वल टू के उस तरफ हमारे जीरो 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 दिए हुए। तो ये दोनों चीज़ हो गई, मतलब कि इसका मतलब इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। अब इनफाइनाइट सॉल्यूशंस ऑप्शन के अंदर दो के अंदर दिया हुआ है, ऑप्शन ए में भी और ऑप्शन बी में भी। अब इनकी में से कौन सा सही होगा, एक के अंदर लिखा है y is equal to two z और एक के अंदर लिखा है x is equal to two z, किसके अंदर सही होगा ये? तो ये निकाल निकाल भी सकते हैं और हम वैल्यूज पुट करके भी देख सकते हैं। वैल्यूज पुट करके अगर दिख रहा है तो मैं डायरेक्टली, तो फिर तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं दिख रहा तो फिर इसको सॉल्व कैसे करेंगे। देखो सबसे पहले हमने क्या किया कि ये चीज़ तो हमने निकाल दी कि डिटर्मिनेंट जीरो है। अब दो इक्वेशंस को क्रॉस मल्टीप्लाई करके हम सॉल्व करते हैं। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं, जैसे कि हमने x का ये वाला टर्म लिया तो हम बोलते हैं कि x डिवाइडेड बाय ये टर्म ये टर्म ये टर्म ये टर्म का डिटर्मिनेंट निकाल लेते हैं। फिर y लिया, जैसे अभी हम इन दोनों इक्वेशन का कर रहे हैं, फिर y लिया तो हम बोलते हैं कि seven two माइनस टू और थ्री, इनका डिटर्मिनेंट निकाल देते हैं, ठीक है। पहले भी हमें पता है कि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन क्या होता है, तो उसी से मैंने बताया कि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ये होता है। तो हम बोलते थे ये आ जाएगा हमारा x divided by twelve plus eight is equal to y divided by fourteen plus six is equal to z divided by twenty eight minus eighteen, ठीक है। ये चीज़ आ गई। इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं कि x divided by twenty is equal to y divided by twenty is equal to z divided by ten. तो हम हमारे पास ये आ गया कि x is equal to two z या फिर y is equal to two z, ये दोनों इक्वेशंस आ गई। अब ये दोनों इक्वेशंस देखते हैं हम, x is equal to two z, y is equal to two z, दोनों की दोनों दी हुई है। तो यहाँ पे हमारा माइनस साइन भी आएगा क्योंकि डिटर्मिनेंट ले रहे हैं सेकंड टर्म का y का, तो फिर यहाँ पे माइनस साइन भी आ जाएगा। तो ये हो गया minus y divided by fourteen plus six. Cross multiplication याद रखना, ये यहाँ लिख लेता हूँ मैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ताकि समझ में आ जाए अगर तुम बीच में से वीडियो देख रहे हो तो। क्रॉस मल्टी, ठीक है। अब इसको देखते हैं क्या है, z के टर्म्स में x is equal to two z आ गया और y is equal to minus two z आ गया। ये देखो इनमें से कौन सा ऑप्शन है, x is equal to two z है, हाँ तो ऑप्शन बी तो हमारा यहाँ पे सही हो गया, और y is equal to two z दिया हुआ है लेकिन y is equal to minus two z आएगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए गलत हो गया, तो ऑप्शन बी हमारा फाइनली सही आंसर हो जाएगा। तो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। इसके अंदर ये बोला है कि एक ऑर्डर्ड पेयर है अल्फा और beta for with the system of linear equation. कौन सी Linear Equation है कि one plus alpha into x plus beta into y plus z is equal to two. Similarly alpha और बीटा के अंदर ये तीन इक्वेशंस दे रखी है। ये भी बोला है कि इसका एक यूनिक सॉल्यूशन है, तो वो यूनिक सॉल्यूशन क्या होगा, और ये भी बोला है कि उसका एक यूनिक सॉल्यूशन है। तो अगर यूनिक सॉल्यूशन है तो अल्फा बीटा वाला जो पेयर है, मतलब अल्फा की वैल्यू और बीटा की वैल्यू क्या होगी, ये हमें बतानी है। तो देखो यूनिक सॉल्यूशन के लिए मेन चीज़ क्या रहती है, हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था d not equal to zero, जो कि लेक्चर से उसके अंदर ही पढ़ा है कि d अगर ज़ीरो नहीं है तो इसका यूनिक सॉल्यूशन होगा, और d अगर ज़ीरो है, d zero है, फिर दो केस बन जाते हैं कि डी एक्स डी वाई और d z. D x d y d z के अंदर अगर मैं नॉर्मल पेन से लिख लेता हूँ, याद कर लेना इसको, कि अगर d not equal to zero है इसका मतलब यूनिक सॉल्यूशन, ठीक। और अगर अब d not equal to zero आ गया, ये तो पहला केस है, ठीक है। दूसरा केस है कि d is equal to zero, d is equal to zero के अंदर दो केसेस आते हैं, क्या d is equal to zero तो हो गया, अब डी एक्स डी वाई और डी जेड, अगर इन तीनों में से d x is equal to d y is equal to d z है और ये भी इक्वल टू ज़ीरो है, तो हम बोल देते कि इसके है इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस, मतलब कि इनफाइनाइट सॉल्यूशंस आ गए इसके। लेकिन अगर इन तीनों में से एक भी, या तो डी एक्स या फिर डी वाई या फिर डी जेड, इन तीनों में से एक भी नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, एनी वन, तो इसके सॉल्यूशंस नहीं आएंगे, मतलब कि नो सॉल्यूशंस।
ठीक है, ये वाली चीज़ हमें दी हुई है, मतलब ये वाली होती है बेसिक। तो फिर इसका मतलब इस वाले क्वेश्चन के अंदर यूनिक सॉल्यूशन बोला है। यूनिक सॉल्यूशन मतलब कि डी हमारा, मतलब इसका डिटर्मिनेंट हमारा जीरो नहीं होना चाहिए। तो हम बोलते थे इसका डिटर्मिनेंट निकालते हैं। डिटर्मिनेंट निकालने के लिए सबसे पहली चीज़ हम क्या करते हैं, पहली चीज़ करते हैं दो डंडे खड़े करते हैं, बस सबसे ईजी काम है ये, दो डंडे खड़े करते हैं। अब उसके बाद अंदर के टर्म्स कौन से हो जाएंगे, वन प्लस अल्फा, अल्फा और अल्फा, ये हो जाएगी हमारे यहाँ पे, तो ये वन प्लस अल्फा, फिर ये अल्फा और अल्फा। सेकेंड टर्म्स यानी कि वाई वाले coefficients beta, one plus beta और बीटा, यहाँ डाल देते हैं हम बीटा, वन प्लस बीटा और यहाँ पर बीटा। और आखिरी वाले मतलब कि वन वन टू, ये होगा हमारे जेड के, तो वन वन टू ये होगा हमारे जेड के। इसका डिटर्मिनेंट निकालना हमें, तो इसका डिटर्मिनेंट निकालने के लिए सबसे पहले हम ट्रांसफॉर्मेशन कर लेते हैं। पहला ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं कि column one is equal to column one plus column two plus column three. इससे देखना क्या फ़ायदा होता है। कॉलम वन मतलब ये, अब इसके अंदर हमने क्या किया, तीनों को ऐड कर दिया, तीनों कॉलम्स को। तो हम बोलते हैं कि जो रिजल्टेंट डिटर्मिनेंट आएगा उसके अंदर क्या किया हमने, ये नॉर्मल डिटर्मिनेंट उठाया, मतलब वो दोनों सेम ही रहेंगे जो अभी डिटर्मिनेंट लिख रहे हैं। आफ्टर ट्रांसफॉर्मेशन डिटर्मिनेंट क्या बन जाएगा, इसके अंदर कॉलम वन को चेंज कर रहे हैं तो कॉलम वन उड़ा दिया हमने, और कॉलम वन को column one plus column two plus column three लिख दिया, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा टू प्लस अल्फा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर plus beta, two plus alpha plus beta, ठीक है। तो साइड में कर दिया ताकि जगह बन जाए। सेकंड वाला आ जाएगा हमारा, ये भी आ जाएगा two plus alpha plus beta. Third वाला आ जाएगा two plus alpha plus beta. अब ध्यान से देखो तीनों के तीनों two plus alpha plus beta, two plus alpha plus beta आ गए। तो हम क्या करते हैं, two plus alpha plus beta को निकाल लेते हैं बाहर। तो हमने लिख दिया D is equal to two plus alpha plus beta, ये बाहर आ गया, अंदर वन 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 आ जाएगा। अब हम क्या करते हैं, इसके अंदर फिर से ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं। कौन सी, सबसे पहले लिख लेते हैं वन वन वन, वरना कन्फ्यूजन हो जाएगा। वन वन वन, बाकी आ जाएगा बीटा, वन प्लस बीटा और बीटा, यहाँ पे वन वन और टू। अब इसका एक छोटा सा ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं जिससे कि ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। कौन सा वाला, देखो वन वन है तो इसके अंदर दो तो जीरो डायरेक्टली बना सकते हैं। तो हम बोलते हैं कि रो टू को कर देते हैं row two minus row one, और दूसरी चीज़ कर देते हैं रो थ्री को row three minus row one. ये दोनों जैसे ही हमने किया ना, तो देखो दो चीज़ तो हमारी जीरो बन गई। कौन सी कौन सी, एक तो ये वाली और एक ये वाली। अब इसको देखते हैं कि ये क्या बन जाता है रिजल्टेंट। तो कैपिटल डी यानी कि इसका डिटर्मिनेंट आ जाएगा हमारा two plus alpha plus beta, तो बाहर था वो बाहर ही रहेगा, अंदर आ जाएंगे सबसे पहले दो खड़े डंडे, ठीक है। उसके बाद ऊपर वाली रो वन तो हमने चेंज नहीं की, तो वो तो ऐसे लिख लेंगे वन बीटा और वन। सेकंड रो को हमने लिखा row two minus row one, यानी कि यहाँ जीरो आ गया, यहाँ पर आ गया हमारा वन और यहाँ पर भी आ गया हमारा जीरो। थर्ड रो को लिखा row three minus row one, यानी कि यहाँ पे जीरो आ गया, यहाँ पर भी जीरो आ गया और यहाँ पर आ गया वन। अब इसको सिंप्लीफाई करना कितना ईजी है, देखो इसके अबाउट कर लो या फिर इसके अबाउट कर लो, किसी के भी अबाउट कर लो, बात सेम ही रहेगी क्योंकि दो जीरो है, इसके भी अबाउट कर सकते हैं, दो जीरो एक वन है, किसी के भी अबाउट कर लो। तो मैंने इसके अबाउट किया तो ये आ जाता है डिटर्मिनेंट की value two plus alpha plus beta तो बाहर था वो बाहर ही रहेगा, अंदर आ जाएगा इसके one multiply by one minus zero, वाह खत्म हो गया ये सब। तो मतलब कि वन इंटू वन वन, तो इसका डिटर्मिनेंट की वैल्यू आ जाएगी two plus alpha plus beta.
ठीक है। अब इसके अंदर बोला है कि इसके यूनिक सॉल्यूशंस होने चाहिए, मतलब कि two plus alpha plus beta हमारा two plus alpha plus beta हमारा जीरो नहीं होना चाहिए, तभी इसके यूनिक सॉल्यूशंस हो गए। अब ऑर्डर ऑर्डर्ड पेयर में देखो कि अल्फा प्लस बीटा अगर किसी का माइनस टू आ गया तो वो गलत हो गया, alpha plus beta minus two का का आ रहा है वो गलत हो गया, ये three minus three plus one ये गलत हो गया, ये ये गलत हो गया और ये भी गलत हो गया। तो आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए, जिसके अंदर alpha plus beta minus two नहीं आ रहा। अगर फोर की जगह माइनस फोर दिया होता तो भी ये गलत हो जाता, क्योंकि फिर जीरो हो जाता, D is equal to zero, फिर या तो हमारे नो सॉल्यूशंस आते या इनफाइनाइट सॉल्यूशंस आते, यूनिक सॉल्यूशन नहीं आता। तो ऑप्शन ए ही ऐसा है जिसके बाद हमारा कैपिटल डी जीरो नहीं हो रहा। तो आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसके अंदर भी तीन Linear equation दी हुई है और दो वेरिएबल्स दिए हुए, कौन से, एक तो लैम्डा और एक म्यू। ये बोला है लैम्डा और म्यू रियल नंबर है, इसके इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन है, then the value of lambda plus mu is. Infinite solution की कंडीशन क्या आती है हमारी कि एक तो कैपिटल डी जीरो हो, फिर डी एक्स, डी वाई और डी जेड, ये तीनों के तीनों भी जीरो हो। तो हम बोलते हैं सबसे पहले कैपिटल डी निकालते हैं। कैपिटल डी निकालने के लिए हमने क्या किया, सबसे पहले क्या करते हैं, दो डंडे खड़े करते हैं, सबसे ईजी चीज़ बोल रहा हूँ, दो डंडे खड़े किए। अब अंदर कोफिशिएंट्स लिख लेते हैं, ये हमारा जीरो होगा, ठीक है। तो कोफिशिएंट्स एक्स के वन वन वन, वाई के वन टू थ्री और जेड के वन टू और लैम्डा। इसके अंदर हम कर देते हैं ट्रांसफॉर्मेशन ताकि थोड़ा इजी पड़े, वैसे बिना ट्रांसफॉर्मेशन के भी हो जाएगा। चलो ट्रांसफॉर्मेशन करना है जिसको वो ट्रांसफॉर्मेशन कर सकता है, नहीं करना वो डायरेक्ट कर दो कि one multiply by two lambda minus six minus one multiply by lambda minus two plus one multiply by three minus two. तो हम बोलते हैं कि इसको जब और सॉल्व करते हैं तो हमारा आ जाता है lambda is equal to three, ठीक है। लैम्डा की वैल्यू थ्री आ गई हमारे यहाँ से। अब हमें निकालनी है म्यू की वैल्यू, क्योंकि लैम्डा प्लस म्यू पूछा है हमसे, अब म्यू की वैल्यू निकालनी है, दोनों ही निकालनी पड़ेगी। तो हम बोलते हैं डी एक्स, डी वाई और डी जेड, ये तीनों इक्वल रह गए और इक्वल टू जीरो रह गए, ठीक है। तो हम कोई भी निकाल लेते हैं, सबसे पहले डी एक्स निकाल लेते हैं। डी एक्स को जीरो करना है तो हम बोलते हैं डी एक्स के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले दो खड़े डंडे करते हैं, इजी, ठीक है। इसके बाद हम क्या करते हैं, डी एक्स है तो एक्स के सारे छोड़ के वाई और जेड के लिख लेते हैं। तो यहाँ वन टू थ्री और वन टू लैम्डा आ गया। अब एक बात देखो, लैम्डा तो थ्री दिया हुआ था, लैम्डा यहाँ थ्री आ जाएगा तो इसकी कोई भी वैल्यू है डी एक्स के अंदर यहाँ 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 कुछ भी आए, ये वाली जो चीज़ है ये हो गई, तो one two three one two three, इसके अंदर हम row one minus sorry column one minus column two कर देंगे तो जीरो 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 आ जाएगा। तो डी एक्स तो जीरो ही आएगा, नो मैटर कि यहाँ पे क्या है, ठीक है, फर्स्ट कॉलम में। तो डी एक्स नहीं निकालते, ये देखो दिमाग लगाया मैंने, यहीं पे रुक दिया, वरना तो डी एक्स जीरो ही आता, म्यू का टर्म ही कट जाता, तो कोई फायदा नहीं था। तो डी वाई निकालते क्योंकि डी वाई भी तो जीरो होना चाहिए। तो हमने सबसे पहले क्या किया, दो ड-, दो खड़े, खड़े डंडे किए, फिर उसके बाद अंदर हमने यहाँ लिख दिया वन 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 जो कि पहले था। अब वाई वाले टर्म्स के अंदर हम लिखेंगे जो कि इक्वल टू के उस साइड है, इक्वल टू के उस साइड है फाइव सिक्स और म्यू। तो हमने यहाँ लिखा फाइव सिक्स और म्यू, और लास्ट वाला वन टू और लैम्डा तो है ही है। लैम्डा को हम अभी से भी थ्री डाल सकते हैं और बाद में भी थ्री डाल सकते हैं। मैं प्रेफर करता हूँ कि अभी से ही थ्री डालो ताकि कैलकुलेशन में ज़्यादा मुश्किल ना आए। तो मैंने ये बोला कि इसको जब सॉल्व किया तो हमारा आ जाता है one multiply by eighteen minus two mu, minus five times of three minus two plus mu minus six. ये हमने कुछ नहीं किया, ये सिर्फ हमने डिटर्मिनेंट खोला है और कुछ नहीं। दिस इक्वल टू जीरो करना है हमें, तो दिस इक्वल टू जब जीरो करना है तो इसको जब हमने खोला और सॉल्व किया तो हमारा म्यू का वैल्यू आ गया सेवन, इसका सेवन आ गया, उसका थ्री आ गया। और क्वेश्चन में हमें यही पूछा कि लैम्डा प्लस म्यू क्या होगा, तो लैम्डा प्लस म्यू यानी कि सेवन प्लस थ्री ये हो जाएगा हमारा टेन। देखो अब ऑप्शन के अंदर टेन कहाँ दिया हुआ है, तो टेन है ऑप्शन हमारा सी ऑप्शन, तो यही हो गया हमारा फाइनल आंसर। बहुत ईजी क्वेश्चन था, इसके अंदर कुछ नहीं था सीखने के लिए, सिर्फ ये था कि देखो डी एक्स के अंदर या one two three one two three आ रहा है तो ये तो हमेशा जीरो रहेगा, तो इसके अंदर सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, डी वाई सॉल्व करो सीधा। तो इससे हमने टाइम बचा लिया। जो लोग इसको सॉल्व करेंगे फिर देखेंगे जीरो ही आ रहा है, उनका टाइम वेस्ट होगा। उतने के अंदर तो एक बढ़िया सा क्वेश्चन और सॉल्व कर सकते हैं। तो चलो वो छोड़ो, आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में भी यही बोला है कि lambda be a real number for which the system of linear equations ये, ये और ये has infinitely many solution, indefinitely many solutions, hence lambda is a root of the quadratic equation. ये देखो इसके अंदर कुछ नहीं किया, मतलब जैसे नॉर्मली हम सारे सॉल्व कर रहे हैं तो इसमें लैम्डा निकाल देंगे। अब लैम्डा निकाल देंगे, अब इनमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन दी हुई है, मतलब कि इस लैम्डा की वैल्यू किसके अंदर पुट करेंगे तो जीरो आ जाएगा, ये चीज़ पूछा हुआ है। क्योंकि इसके अंदर ये बोला ना कि lambda is the root of quadratic equation, lambda अगर किसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का रूट है तो वो वाला लैम्डा डालने से उसको जीरो आ जाएगा, उसकी वैल्यू जीरो आ जाती है। तो इसके अंदर यही करते हैं, लैम्डा रियल वैल्यू नंबर है, सिस्टम ऑफ linear equations दी हुई है और इनफाइनाइट सॉल्यूशन है। इनफाइनाइट सॉल्यूशन यानी कि d is equal to zero और फिर d x is equal to d y is equal to d z, और ये तीनों के तीनों भी जीरो है। तो आ जाते हैं हमारे इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस। तो हमने ये बोला कैपिटल डी क्या हो जाएगा, कैपिटल डी निकालने के लिए सबसे पहली स्टेप, पहली स्टेप क्या होती है बताओ, वो होती है दो डंडे खींचना, तो इजी स्टेप है ये। फिर इसके आगे हम लिखते हैं इसके coefficients one four three one lambda two और वन माइनस लैम्डा और माइनस फोर, ठीक है। इसको करना हमें जीरो। तो इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू जब हम निकालते हैं तो हमारे पास क्या आ जाती है, देखो one multiply by minus four lambda plus two lambda minus one multiply by minus sixteen plus three lambda, फिर आ जाता है plus one multiply by eight minus three lambda, ठीक है। इसको हम सॉल्व करते हैं तो हमारा आ जाता है minus two lambda plus sixteen minus three lambda plus eight minus three lambda, यानी कि eight lambda is equal to हमारा आ गया ट्वेंटी फोर। तो लैम्डा की वैल्यू आ गई हमारी इससे थ्री, लैम्डा की वैल्यू थ्री आ गई। देखो इससे तो d x d y d z निकालने की अभी ज़रूरत ही नहीं है बिल्कुल भी। लैम्डा की वैल्यू थ्री है तो इन इक्वेशंस के अंदर डाल के देख लो कि किसकी वैल्यू थ्री पे ये सेटिस्फाई कर रहा है। तो जब हमने ए में डाली तो हम बोलते हैं थ्री स्क्वायर मतलब नाइन माइनस थ्री माइनस सिक्स, तो ए हमारा सही है। बी ऑप्शन के अंदर थ्री का square nine minus three multiply by three nine minus four, तो ये माइनस फोर आ जाता है, तो बी ऑप्शन हमारा गलत हो गया। सिमिलरली सी ऑप्शन के अंदर three square nine plus three into three nine मतलब एटीन माइनस फोर, ये भी गलत हो गया क्योंकि फोर्टीन आ रहा है।
और इसके अंदर यानी कि three square nine plus three minus six, ये भी गलत हो गया क्योंकि ट्वेल्व माइनस सिक्स हमारा सिक्स हो जाता है। तो ऑप्शन ए ही हमारा इसके अंदर सही ऑप्शन है और यही हमारा आंसर है। JEE Main के अंदर देखो ऐसा, इसके अंदर JEE Main के अंदर थोड़ा टाइम का ऐसा मिलता है कि अगर हमने ऑप्शन ए किया वो सही हो गया तो option B C D check करने की जरूरत नहीं है, लेकिन एडवांस के अंदर हमें चारों ऑप्शन चेक करने पड़ेंगे। तो मेंस के अंदर यहीं से हमारा थोड़ा थोड़ा टाइम बचता है कि ऑप्शन ए हमें ज़्यादा सही लग रहा है तो एक बार सबसे पहले उसके अंदर डाल के देखते हैं, उसके अंदर सेटिस्फाई हो गया तो बाकी चीज़ों के अंदर डालने की ज़रूरत ही नहीं है। चलो ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 14। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे, जो कि हमारा JEE Mains नाइन्थ अप्रैल 2019 के शिफ्ट सेकंड में आया था, ठीक है। तो ये सारे JEE Main में आ चुके हैं जितने भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ। तो इसके अंदर क्या, इसके अंदर भी तीन सिस्टम ऑफ इक्वेशंस है। देखो इसके अंदर मैट्रिक्स है, इंडिविजुअली मैट्रिक्स है और इंडिविजुअली डिटर्मिनेंट्स है। इसके अंदर इंडिविजुअली मैट्रिक्स है और इंडिविजुअली डिटर्मिनेंट्स से ज़्यादा क्वेश्चन आए, मतलब कि इसका क्वेश्चन पक्का रहता ही रहता है, ये तो करके जाना ही जाना है, क्योंकि ये चीज़ भी बहुत ईजी है। अगर मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट्स आता है तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा ईजी है, तुम मतलब आधे घंटे के अंदर इसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस भी कर सकते हो, पढ़ भी सकते हो, और तुम्हें इसके नंबर फ्री में, मतलब फोकट के हलवा हलवा क्वेश्चंस बोलते हैं इसको, एकदम यूं ही आ जाएंगे। तो चलो क्वेश्चन 15 करते हैं। इसके अंदर तीन इक्वेशंस दी हुई है और ये बोला है कि इसके अंदर नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन है एक्स वाई जेड के, तो X by Y plus Y by Z plus Z by X plus K क्या होगा, के हमारा इसके अंदर वेरिएबल है, ठीक है। नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशंस यानी कि कैपिटल डी हमारा होता है जीरो। ये जो छोटी छोटी टर्म्स है ना, बस ये याद करनी है तुमको, पूरा का पूरा हो जाएगा तुम्हारा linear equation in two variable three variable, ये सारी चीज़ हो जाएगी एकदम से, ये सारी चीज़ें तुम्हारी बढ़िया हो जाएगी और फिर क्वेश्चंस एकदम सॉल्व हो जाएगी JEE Main के अंदर कुछ चुटकियों में ही। तो इसके अंदर कैपिटल डी को जीरो करते हैं। देखो नॉन ट्रिवियल के लिए कैपिटल डी जीरो है, कैपिटल डी जीरो है तो सबसे पहले कैपिटल डी लिखने के लिए हमने क्या किया, दो डंडे खींचे, दो डंडे खींच लिए। अब इसके अंदर कौन सी कौन सी कोफिशिएंट है, कोफिशिएंट है टू वन टू, ये एक्स के कोफिशिएंट है टू वन टू, वाई के कोफिशिएंट है थ्री के और माइनस वन, तो यहाँ थ्री के और माइनस वन आ गया। और लास्ट यानी कि माइनस वन माइनस टू और वन जेड के, माइनस टू माइनस वन और वन, ठीक है, सही लिखा है, सॉरी माइनस वन माइनस टू और वन था। तो यहाँ देखो कुछ कुछ चीज़ें कॉपी करने में गड़बड़ हो जाए ना तो पूरा आंसर गलत हो जाता है। तो माइनस वन माइनस टू और वन, ये है हमारे जेड के कोफिशिएंट्स। ये हमारे पता है कि जीरो होना पड़ेगा, तो के की वैल्यू निकाल देते इससे। के की वैल्यू क्या आ जाएगी, देखो two multiply by K minus two minus three multiply by one plus four minus one multiply by minus one minus two K, ठीक है। तो इससे आ जाता है हमारा two K minus four minus fifteen plus one plus two K, ठीक है। तो ये आ गया हमारा four K minus eighteen is equal to zero. तो के की वैल्यू आ गई हमारी नाइन बाय टू, के की वैल्यू नाइन बाय टू आ गई। अब देखो इक्वेशंस के अंदर हमें जो दिया हुआ था, इक्वेशन जो दी हुई थी हमें तीन, उसके अंदर हम क्या करते हैं, उसे सॉल्व कर देते हैं। तो इक्वेशन क्या थी, पहली इक्वेशन थी two X plus three Y minus Z is equal to zero.
दूसरी इक्वेशन क्या थी, एक्स प्लस के वाई, और के की वैल्यू हमने निकाल दी nine by two into y minus two z is equal to zero. और थर्ड इक्वेशन थी two x minus y plus z is equal to zero. ये हमें इसलिए निकालना पड़ रहा है क्योंकि इसका हमें निकालना है सॉल्यूशन। सॉल्यूशन निकाल के x by y, y by z और जेड बाय एक्स की वैल्यू निकालनी, क्योंकि इक्वेशन के अंदर वही पूछा है। तो हमने क्या किया कि इक्वेशन वन को मल्टीप्लाई किया टू से और उसमें से इक्वेशन सेकंड माइनस कर दी। तो ये इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन सेकंड है और ये इक्वेशन थर्ड है। तो जब हमने ये किया तो हमारी इक्वेशन आ जाती है three x plus three y by two, क्योंकि पहली इक्वेशन को मल्टीप्लाई किया टू से और उसके बाद सेकंड इक्वेशन उसमें से माइनस कर दी। तो हमारा यही आ गया कि three x plus three y by two is equal to zero, यानी कि एक्स बाय वाई हमारा हो गया minus one by two. X by Y की वैल्यू आ गई, इसे याद रखना है, ये क्वेश्चन के अंदर हमें इन्हें ऐड करना है। फिर हमने क्या किया कि सिमिलरली वाई और जेड के अंदर रिलेशन निकाला वो तीन इक्वेशन से, तो इससे हमारा वाई बाय जेड आ जाता है one by two. Similarly Z by X ये आ जाता है हमारा माइनस फोर। देखो ये चीज़ हमने डायरेक्ट नॉर्मली ऐसे, अ, मल्टीप्लाई करके सॉल्व करके देखी है, ऐसे मल्टीप्लाई करके सॉल्व करके भी देख सकते हैं और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से भी देख सकते हैं। तो हम बोलते हैं ये तीन तो इक्वेशन आ गई और के की वैल्यू, के की वैल्यू हमने क्या निकाली थी ऊपर नाइन बाई टू, तो ये चार चीज़ आ गई। अब क्वेश्चन के अंदर हमें क्या पूछा है, ये जो चार स्टार मार्क किए इनको ऐड करने का पूछा है, तो इनको ऐड कर देते हैं minus one by two plus one by two zero और minus four plus nine by two, ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा प्लस हाफ। तो प्लस हाफ हमारा आंसर हो जाएगा। और देखते हैं कि ऑप्शन के अंदर दिया हुआ है या नहीं। हाँ, ऑप्शन के अंदर ऑप्शन सी दिया हुआ है जो कि हमारा प्लस हाफ, ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। तो अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। इसके अंदर सिस्टम ऑफ linear equation दी हुई है ये तीन, इसके सॉल्यूशन से x y z not equal to zero, तो x y lies on the straight line whose equation is, ये चीज़ बोली हुई है। इसका बेसिकली मतलब क्या हुआ कि इसके इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन है, क्योंकि वो स्ट्रेट लाइन पे लाई कर रही है। मतलब कि अगर तुम, अ, थ्री डी के अंदर देखो तो तीन प्लेन्स हैं और तीनों प्लेन्स ऐसे कट कर रहे हैं कि वो तीनों के तीनों एक लाइन से गुजर रहे हैं। यानी कि मान लो तुम कि ऐसा तो कुछ स्ट्रक्चर है, ये एक प्लेन है, ठीक है, दूसरा प्लेन भी यहीं से जा रहा है थ्री डी के अंदर देखो, थ्री डी के अंदर तीसरा प्लेन भी, अब ये तीन प्लेन है, ये तीनों इस लाइन के ऊपर कट कर रहे हैं, ठीक है, ये, ये वाली लाइन, ये वाली जाती जा रही है इनफाइनाइट, प्लेन भी इनफाइनाइट ही जाते जा रहे हैं, तो इसके इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस है। तो जब मैंने बोला कि इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस है तो हमें क्या देखना होता है कि कैपिटल डी एक तो जीरो है और इसके बाद दो कंडीशन रहती है, तो नो सॉल्यूशन या फिर इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन। इनफाइनाइटली के लिए D X D Y D Z तीनों इक्वल होते हैं, अगर इसकी ज़रूरत पड़ी तो ही हम निकालेंगे, वरना ज़्यादा निकालने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इसके अंदर से के वेरिएबल दे रखा है, के वेरिएबल तो direct capital D equal zero करने से भी निकल जाएगा। तो हमने बोला कि capital D is equal to zero ये करना है, तो कैपिटल डी हमारा क्या हो जाएगा, सबसे पहला स्टेप होता है दो खड़े डंडे करना, तो हमने ये किए। अब इसके बाद कोफिशिएंट्स क्या है, वन टू और थ्री।
वाई के कोफिशिएंट से माइनस टू प्लस वन और माइनस वन, जेड के कोफिशिएंट से के प्लस वन और माइनस के। ये हमें करना है जीरो, तो इसको हमने कर दिया, खोल दिया डिटर्मिनेंट को, ये आ जाएगा one multiply by minus k plus one, फिर आ जाएगा minus two into minus one मतलब कि plus two times of minus two k minus three, और लास्ट टर्म यानी कि plus k multiply by minus two minus three. इसको हमने और खोला तो ये आ गया minus k plus one minus four k minus six minus two k minus three k. तो फिर हमने नंबर्स को एक साइड रखा और के के जितने भी कोफिशिएंट वाले थे उनको दूसरी साइड लेके गए। के को उस साइड ले जाते हैं आर एच एस के अंदर, क्योंकि यहाँ सारे माइनस के माइनस के ही आएंगे। तो हम ये बोलते थे कि minus five is equal to हमारा आ जाएगा माइनस टेन के था, तो टेन के उस तरफ जाके हो गया यहाँ पे प्लस टेन के। तो के की वैल्यू आ गई हमारी minus five divided by ten, मतलब कि माइनस वन बाय टू। तो देखो के की वैल्यू आ गई हमारी माइनस हाफ। तो पहली इक्वेशन हमें क्या दे रखी थी, पहली दे रखी थी x minus two y plus k z, यानी कि x minus two y plus k z. अब के हमारा माइनस हाफ है तो यहाँ के की जगह हमने डाल दिया माइनस हाफ, ठीक है, के हटाया और यहाँ डाल दिया माइनस वन बाय टू, यानी कि ये इक्वेशन बन गई two x minus four y minus z is equal to zero. ये हमारी इक्वेशन बन गई। फिर नेक्स्ट इक्वेशन यानी कि इक्वेशन टू क्या थी कि two x plus y plus z is equal to two, ये भी हमने ये लिख दिया कि two x plus y plus z, two x plus y plus z is equal to zero, ये इक्वेशन टू बन गई। अब इक्वेशन थ्री भी बन जाएगी, लेकिन ऑप्शन के अंदर जिस टाइप से हमें दिया हुआ है उससे अगर हम देखें तो फिर क्या हो जाता है, यहाँ पे जो कि हमें इक्वेशन के अंदर दिया हुआ है तो हम कौन सी इक्वेशन सॉल्व करते हैं जिससे कि ये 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 आंसर आ जाते हैं। या तो तुम देख सकते हो कि ऐसी एक्स और वाई की वैल्यू, एक्स वाई और जेड की वैल्यू ढूंढो जिसके बाद ये सारी चीज़ें जो है वो हमारी सेटिस्फाई कर रही है। लेकिन वो हिट एंड ट्रायल मेथड है, अगर तुम्हारे दिमाग में क्लिक कर गया तो, तो बहुत अच्छी बात है, क्लिक नहीं किया तो तुम्हें ऐसे करना पड़ेगा कि देखो इक्वेशन वन मैंने यहाँ से निकाली, इक्वेशन टू यहाँ से निकाली, इक्वल टू जीरो नहीं था, उसमें इक्वल टू यहाँ पे टू आ जाएगा क्योंकि डिवाइड बाय टू था वो मल्टीप्लाई बाय टू किया हर जगह, और यहाँ पर हमारा ऑलरेडी टू ही था, तो यहाँ पर भी हमारा इक्वेशन टू के अंदर यहाँ पर टू आ गया। तो ये दो इक्वेशन हो गई। इन दोनों इक्वेशन को जब हम ऐड करते हैं तो हम बोलते हैं कि four x minus three y is equal to four, यानी कि जो ऑप्शन में हमें दिया हुआ है उससे मिलता जुलता एक चीज़ आ गई कि four x minus three y minus four is equal to zero. ये देख लो ऑप्शन के अंदर क्या है, वही हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा, four x minus three y minus four, option B है और हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के अंदर। इसके अंदर बोला the greatest value of c which belongs to real number for which system of linear equation ये दी हुई है, जिसके अंदर वेरिएबल टर्म हमारा सी है, ठीक है, x minus c y minus c z is equal to zero, फिर c x minus y plus c z is equal to zero और c x plus c y minus z is equal to zero. इसका नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन बोला है। नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन यानी कि कैपिटल डी क्या हो जाएगा हमारा, जीरो हो जाएगा, सिंपल सा है। तो कैपिटल डी जीरो मतलब कि कैपिटल डी सबसे पहले लिखते हैं। फर्स्ट स्टेप इसका है कि दो खड़े डंडे किए हमने, फिर उसके बाद अंदर हमने लिख लिया वन सी और सी, यहाँ पे माइनस सी माइनस वन और सी आ जाएगा। सिमिलरली लास्ट में माइनस सी प्लस सी और माइनस वन आ जाएगा। तो देखो कितना बढ़िया सा डिटर्मिनेंट बन गया है। इसे हम डायरेक्टली भी सॉल्व कर सकते हैं और ट्रांसफॉर्मेशन भी कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्टली सॉल्व करना ज़्यादा ईजी लग रहा है मुझे। तो one multiply by one minus c square minus of minus c मतलब plus c multiply by minus c minus c square, फिर आ जाता है हमारा minus c multiply by c square plus c. ठीक है, इसे हम खोल देते हैं तो ये आ जाता है one minus c square minus c square minus c cube minus c cube फिर से, फिर माइनस सी स्क्वायर फिर से। तो बढ़िया ट्रेन सी बन गई। अब इसको हम बोलते हैं कि this is equal to zero था, यहाँ पे हम जीरो कर देते हैं तो एक क्यूबिक इक्वेशन बन गई। क्या बन गई? सी स्क्वायर दो बार है, तो यहाँ लिख लेते हैं minus two times of c cube, फिर सी स्क्वायर तीन बार है तो हम लिखते हैं minus three times of c square plus one is equal to zero. इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि two c cube plus three c square minus one is equal to zero. ठीक है, सेम चीज़ हमने लिख दी। अब रिमाइंडर थ्योरम से, मतलब जैसे कि हम ये करते हैं ना, ये तुमको ये आता होगा T C cube sorry two c cube plus three c square minus one, इसको हम सबसे पहले सी से किसी एक हिट एंड ट्रायल से एक सी की वैल्यू निकालते हैं, तो सी की क्या वैल्यू होगी जिससे ये आ जाएगा। तो सी को देखो, जब सी माइनस वन है तो हम यहाँ बोलते थे माइनस टू माइनस वन और थ्री, तो एक्स प्लस वन ये इसका एक फैक्टर होगा। एक्स प्लस वन से इसे डिवाइड किया, फिर एक क्वाड्रेटिक आएगी, फिर उसे हम देख लेते हैं कि उस क्वाड्रेटिक के रूट्स क्या है, तो वही इसके रूट्स आ जाएंगे। तो एक तो हमारा एक्स प्लस वन है, एक्स प्लस वन इसके अंदर सी दिया हुआ है तो सी प्लस वन हो जाएगा। तो c plus one multiply by, अगर हम देखेंगे तो ये हो जाएगा सी प्लस वन जो क्वाड्रेटिक आएगी उसके फैक्टर्स ये आएंगे c plus one multiply by two c minus one. तो ये हो गया हमारा सी प्लस वन का whole square multiply by two c minus one. तो सी की क्या वैल्यू के लिए this is equal to zero आएगा। अब या तो सी प्लस वन जीरो हो जाए या फिर two c minus one zero हो जाए, तो सी की वैल्यू क्या आ गई, या तो हाफ या फिर माइनस वन। माइनस वन हो गया तो फिर ये जीरो हो जाएगा, फिर जीरो मल्टीप्लाई बाय कुछ भी जीरो हो जाएगा। तो सी की ये दो वैल्यूज आ गई, माइनस वन और हाफ। अब इसके अंदर क्वेश्चन के अंदर क्या बोला है कि the greatest value of c, अब इन दोनों में से बड़ी कौन सी है, माइनस वन बड़ी है या हाफ बड़ी है? हाफ बड़ी है, तो हम बोलते हैं कि हाफ हम आंसर टिक करेंगे। अगर ग्रेटेस्ट की जगह लोएस्ट बोला होता तो हम ए ऑप्शन टिक करते हैं जो कि है माइनस वन, क्योंकि आंसर्स दोनों सही है, माइनस वन भी और हाफ भी। अगर एडवांस के अंदर सेम क्वेश्चन आया होता है, ये ग्रेटेस्ट वैल्यू ऑफ सी नहीं दे रखा होता, ठीक है, हमें सिर्फ सी फाइंड करना होता, तो ऑप्शन ए और सी दोनों टिक करके आते हैं हम। लेकिन इसके अंदर हमें ग्रेटेस्ट वैल्यू पूछा है तो हमें लास्ट में दिमाग लगाना पड़ेगा कि माइनस वन और हाफ में से बड़ा हाफ है तो हम हाफ को टिक कर देंगे। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे। इसके अंदर क्या है, देखो set of all value of lambda पूछिए, जिसके बाद ये तीन इक्वेशन की इनफाइनाइट सॉल्यूशन है। बस ये तीन चीज़ पढ़ी हमने, एक तीन चार सेकंड के अंदर क्वेश्चन पढ़ा। अब जैसे हमने पढ़ा इनफाइनाइट सॉल्यूशन यानी कि कैपिटल डी हमारा जीरो और डी एक्स, डी वाई और डी जेड ये तीनों के तीनों भी जीरो हो जाएंगे हमारे। तो हम ये बोलते हैं कि सबसे पहले कैपिटल डी जीरो करने के लिए कैपिटल डी लिख लेते हैं। अब कैपिटल डी लिखने के पहला स्टेप है, दो खंडे, दो, दो डंडे खड़े किए, फिर उसके बाद यहाँ पे लिख लिया हमने one one minus one x के कोफिशिएंट्स, फिर वाई के coefficients minus two plus two और फिर माइनस वन, और जेड के माइनस टू प्लस वन और इसका जेड का क्या है। अब देखो इसके अंदर मैं तो नॉर्मली लिख रहा था, लेकिन बाद में जब क्वेश्चन के अंदर ध्यान से देखा तो इक्वल टू के राइट साइड पे हमें जीरो वाले टर्म्स नहीं दे रखे, मतलब सिर्फ नंबर्स नहीं दे रखे, एक्स वाई और जेड के कोफिशिएंट दे रखे लैम्डा के टर्म्स में। तो इन तीन इक्वेशन को हम फिर से रिक्रिएट करते हैं। रिक्रिएट किया हमने तो यहाँ पे हो जाएगा एक्स माइनस लैम्डा एक्स, यानी कि x multiply by one minus lambda, तो ये हो जाएगा one minus lambda into x minus two y minus two z, ये बाकी की सारी चीज़ें सेम रहेगी, equal to zero. Next equation आ जाएगी हमारी, एक्स वाला तो सेम रहेगा, वाई वाले के अंदर आ जाएगा हमारा plus two minus lambda into y, ठीक है। इस चीज़ को मैं ऐसे कुछ लिखता हूँ ताकि देखने में ईजी रहे। फिर जेड वाला टर्म, जेड वाला टर्म तो as it is same, plus z is equal to zero. Last वाला यानी कि माइनस एक्स माइनस वाई, ये सब तो सेम है, minus lambda z is equal to zero. अब लिखेंगे हम इसके कोफिशिएंट्स इस डिटर्मिनेंट के अंदर, तो ये हो जाएगा one minus lambda minus two और माइनस टू। सिमिलरली वन, यहाँ हो जाएगा टू माइनस लैम्डा और यहाँ हो जाएगा वन, और यहाँ माइनस वन माइनस वन और माइनस लैम्डा। ये तीन चीज़ों के डिटर्मिनेंट की वैल्यू ये आ गई। इसको हमें करना है जीरो। और d x d y d z अगर तुम देखोगे तो ये तो ऑलरेडी जीरो है, क्योंकि यहाँ पे जीरो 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 दिया हुआ है, तो ये तीनों जीरो के जीरो ही हो जाएंगे। इसे हमें करना है जीरो डिटर्मिनेंट को। तो ये वाले डिटर्मिनेंट को जब हम जीरो करते हैं तो या तो हम पहले ट्रांसफॉर्मेशन करके कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली भी कर सकते हैं। डायरेक्टली करेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो हमने चलो डायरेक्टली कर लेते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन करके भी ईजी पड़ेगा कि हमने इसको और इसको प्लस कर दिया तो यहाँ पे जीरो आ गया उस टाइप से। तो फिर हम डायरेक्टली, मैं तो डायरेक्टली करके देखता हूँ, one minus lambda multiply by two minus lambda into minus lambda, मतलब कि minus two lambda plus lambda square, minus और माइनस वन मतलब प्लस वन हो जाएगा। यहाँ से ब्रैकेट हटा देते, प्लस वन पहला टर्म हो गया, second term plus two times of minus lambda plus one, फिर minus two times of minus one plus two minus lambda, ये चीज़ हो गई। इसको हम ओपन कर देते तो one minus lambda multiply by lambda square minus two lambda plus one, यानी कि ये तो क्या हो गया लैम्डा माइनस वन का होल स्क्वायर, और यहाँ पे वन माइनस लैम्डा दिया हुआ है, तो हम ये बोल देते इस चीज़ को हम लिख लेते हैं लैम्डा माइनस वन का होल स्क्वायर। तो ये वन माइनस लैम्डा का होल क्यूब भी तो लिख सकते हैं, ये लिख लिया हमने, plus minus two lambda plus two minus मतलब plus two minus four plus two lambda, ये चीज़ हो गई। अब इसके अंदर plus two plus two minus four ये तीन चीज़ कट गई, और टू लैम्डा टू लैम्डा ये कट गया, तो हमारा फाइनली वन माइनस लैम्डा का होल क्यूब आ जाता है इस, इसका determinant. This is equal to zero. तो लैम्डा की एक वैल्यू है that is equal to one. Lambda अगर वन है तो फिर डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो है और तभी हमारा आंसर है। और क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा है कि लैम्डा की कितनी वैल्यूज होगी, तो लैम्डा की सिर्फ एक वैल्यू होगी जो कि होगी वन। तो हम बोल देते हैं कि ऑप्शन ए यानी कि इज अ सिंगलेटन, यानी कि सिंगल सॉल्यूशन है, वो हमारा करेक्ट ऑप्शन है। हम देखो ट्रांसफॉर्म करके भी कर सकते थे, लेकिन तुम्हारी कैलकुलेशन फास्ट है अगर, तो फिर हम कैलकुलेशन से दो स्टेप के अंदर हमने क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। तो अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर 19 पे। इसके अंदर ये बोला कि सिस्टम ऑफ linear equation दी हुई है ये तीन, और हमें ये बोला है कि ए बी सी हमारे नॉन जीरो रियल नंबर्स है। इसकी जीरो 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 भी हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन के अंदर नॉन जीरो दिया है तो लास्ट में हमें याद रखना है has more than one solution, इसके एक से ज़्यादा सॉल्यूशन है। एक से ज़्यादा सॉल्यूशन मतलब कि इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन हो गए। दो सॉल्यूशन नहीं हो सकते, या तो एक सॉल्यूशन रहेगा या फिर इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन रहेगी या फिर नो सॉल्यूशन रहेगा। तो इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन का सबसे पहली कंडीशन क्या थी, capital D is equal to zero और डी एक्स, डी वाई और डी जेड, ये तीनों के तीनों भी जीरो हो जाएंगे हमारे। तो ये है हमारे इनफाइनाइट सॉल्यूशन की कंडीशन। तो इसे ही हम निकालते हैं। तो कैपिटल डी निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसके अंदर जो टर्म्स दिया अगर जीरो ही होना पड़ेगा, अगर जीरो नहीं है तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो टाइम सेव करने के लिए हम वो निकालेंगे नहीं, हम सिर्फ डी एक्स, डी वाई और डी जेड निकाल देंगे। तो डी एक्स सबसे पहले निकालते हैं, तो हमने क्या किया, सबसे पहले खड़े डंडे रखे हैं, फिर उसके बाद फर्स्ट एक्स वाले की जगह हम डाल देंगे ए, बी और सी, बाकी वाई वाले की जगह डाल देंगे टू, माइनस वन और माइनस थ्री। सिमिलरली जेड की जगह डाल देंगे थ्री, फाइव और टू। अब इसका जो सॉल्यूशन है वो हमारा जीरो आना चाहिए, तो हम ये बोलते हैं A multiply by minus two plus fifteen minus two multiply by, इसके अराउंड ही कर देते हैं हम तो फिर ज़्यादा ईजी रहेगा। इसके अलोंग करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा minus B multiply by four plus nine, ठीक है, फिर आ जाएगा plus C multiply by ten plus three. तो हमारा आ गया कि thirteen A minus thirteen B plus thirteen C is equal to zero. तो हम थर्टीन कॉमन निकाल लेते हैं तो A minus B plus C is equal to zero. तो डी एक्स से एक इक्वेशन ये आ गई हमारी A minus B plus C is equal to zero. तो हम डायरेक्टली क्वेश्चन के अंदर देखते हैं कि क्या दिया, ए मतलब बी का कोएफिशिएंट माइनस है और ए और सी का प्लस है, तो बी का कोएफिशिएंट माइनस और ए और सी का प्लस, ऐसा कहीं दिया हुआ है? ऐसा कहीं नहीं दिया हुआ। तो फिर इसको जब माइनस वन से मल्टीप्लाई किया तो हम बोलते हैं कि capital B minus A minus C is equal to zero, ये भी तो हम बोल सकते हैं क्योंकि हमने माइनस वन से मल्टीप्लाई किया, यहाँ लिख लेता हूँ मल्टीप्लाई बाय माइनस वन। तो ये वाला ऑप्शन देखते हैं B minus A minus C, तो B minus A minus C, हाँ ऑप्शन बी दिया हुआ है हमें करेक्ट आंसर। तो हमें देखो डी वाई और डी जेड कुछ निकालने की जरूरत भी नहीं पड़ी, सिर्फ डी एक्स निकालने से ही हमारा आंसर आ गया जो कि हमारा है ऑप्शन बी। काफ़ी इजीली काफ़ी जल्दी क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अगर डी एक्स से नहीं निकलता, मतलब कुछ और इक्वेशन निकलती तो डी वाई और डी जेड निकालते, लेकिन इससे एक रिलेशन जरूर आता जो कि अगर ऑप्शन में दिया हुआ है तो फिर वो आंसर सही है, और अगर नहीं दिया हुआ तो डी वाई और डी जेड निकालेंगे हम, सिंपल। तो क्वेश्चन 19 तो बहुत ईजिली सॉल्व हो गया।
एक मिनट का भी क्वेश्चन नहीं था, आराम से केमिस्ट्री से भी कम टाइम में सॉल्व हो जाएगा वो। तो आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के अंदर सिस्टम ऑफ linear equation दे रखी है, ठीक है। पहली दे रखी है x plus y plus z is equal to five x plus two y plus three z is equal to nine, मतलब कि एक तरह से दो इक्वेशन ये रही और थर्ड इक्वेशन यानी कि x plus three y plus alpha z is equal to beta. तो इसके अंदर अल्फा और बीटा ये दोनों अननोन टर्म्स है और हमने क्वेश्चन में भी ये पूछा कि बीटा माइनस अल्फा क्या होगा। Has infinitely many solutions, infinitely many solutions बोल दिया तो कैपिटल डी क्या हो गया हमारा, जीरो हो गया। कैपिटल डी जीरो वो तो ठीक है, इससे अल्फा निकल जाएगा, और डी एक्स, डी वाई और डी जेड ये तीनों के तीनों भी जीरो है, इससे हमारा क्या निकल जाएगा, बीटा निकल जाएगा। तो सबसे पहले हम एक पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं, one step at one time. तो डी इज इक्वल टू सबसे पहले दो डंडे खड़े किए, फिर उसके बाद अंदर हम लिख लेते हैं टर्म्स। टर्म्स क्या है, वन, फिर है फाइव, फिर है वन, ये एक्स के कोफिशिएंट्स, फिर वाई के हो गए हमारे वन, टू और थ्री, और जेड के हो गए हमारे वन, थ्री और अल्फा, ये हमारा जीरो आना चाहिए। तो हम बोलते हैं कि इसके जब हमने खोला डिटर्मिनेंट को तो ये आ गया one multiply by two alpha minus nine minus one times of five alpha minus three, फिर plus one times of fifteen minus two. इसका मतलब ये हो गया two alpha minus nine minus five alpha plus three plus thirteen, ये चीज़ हो गई। अब अल्फा वाले टर्म्स अलग और बाकी नंबर वाले टर्म्स अलग करते हैं। यहाँ पे हमारा माइनस थ्री अल्फा आ रहा है तो वो उस तरफ जाके थ्री अल्फा हो जाएगा, बाकी की चीज़ें यानी कि थर्टीन प्लस थ्री सिक्सटीन और सिक्सटीन माइनस नाइन हमारा सेवन हो जाएगा। तो three alpha is equal to seven, alpha की वैल्यू आ गई हमारी थ्री बाय सेवन। तो इस वाले क्वेश्चन के अंदर थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक है। प्रिंटिंग मिस्टेक ये थी कि यहाँ पे फाइव एक्स नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा हमारा ओनली ओनली एक्स, ठीक है। यहाँ पे हम फाइव को हटा देते हैं। JEE Main के अंदर ओरिजिनल क्वेश्चन ये वाला आया था, इसके अंदर थोड़ी प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई थी। तो इसको फिर से अगर हम सॉल्व करते तो पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। जब भी ऐसी कोई गलती हो जाए, ठीक है, हमें बाद में रियलाइज हो रहा है कि हमने वन की जगह फाइव लिख दिया था या फाइव की जगह वन लिख दिया था, तब कैसे करेंगे। देखो नॉर्मली जो हम कर रहे हैं, यहाँ पर फाइव लिख लिया था तो यहाँ पे आ जाएगा वन, बाकी सारी चीज़ें तो सेम ही है, यहाँ पे वन आ गया। सिमिलरली जब हमने खोला तो इसके अंदर तो कुछ चेंज नहीं होगा, इसके अंदर चेंज हो जाएगा। इसके अंदर क्या हो जाएगा, यहाँ फाइव अल्फा माइनस थ्री की जगह आ जाएगा अल्फा माइनस थ्री, और इसके अंदर फिफ्टीन माइनस टू की जगह आ जाएगा हमारा फाइव माइनस टू, ठीक है, फिफ्टीन माइनस टू की जगह आ जाएगा यहाँ पे थ्री माइनस टू। अब इसके बाद इसको हम जब खोलते हैं तो टू अल्फा माइनस नाइन, बाकी टर्म्स ऐसे आ जाएंगे माइनस अल्फा प्लस थ्री और यहाँ पे प्लस आ जाएगा वन, ये चीज़ हो गई। अब अल्फा वाले टर्म्स अलग और बाकी के टर्म्स अलग, तो हम ये बोलते हैं कि ये नीचे वाली चीज़ मिटा देते हैं, तो फिर ये हो जाएगा हमारा alpha minus five is equal to zero. Alpha की वैल्यू आ गई हमारी इससे फाइव, ठीक है, इससे फाइव वैल्यू आ गई। अब डी एक्स निकालते हैं हम। डी एक्स निकालने के लिए भी पहला स्टेप वही है कि दो खड़े डंडे किए हमने। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, जो कि हमारा जो डी था, कैपिटल डी ये था, इसके सारे एलिमेंट्स लिए, यहाँ से उठाए और फिर इसके अंदर सारे के सारे एज इट इज पटक दिए। लेकिन अब क्या करेंगे हम कि इसके अंदर डी एक्स बोला तो एक्स वाले सारे कोफिशिएंट्स हटा दिए, गायब। उसकी जगह इक्वल टू के जो राइट साइड के अंदर है, मतलब कि बिना वेरिएबल वाले जो टर्म्स हैं उन्हें डाल देंगे, वो जो कि है नाइन नाइन और बीटा, ठीक है। तो यहाँ हमने लिख दिया नाइन नाइन और बीटा। तो जो क्वेश्चन था उसके अंदर असल में क्या लिखा हुआ था, देखो इसके अंदर यहाँ पे था कॉमा, फाइव के बाद था कॉमा, यानी कि तीन इक्वेशन मैं फिर से लिख देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो, कभी कहीं और भी इक्वेशन दिखे तो। X plus y plus z is equal to five था, फिर था हमारा x plus two y plus three z is equal to nine, और लास्ट में था हमारा x plus three y plus alpha z is equal to beta. ये देखो यहाँ पे गलती कर दी इन लोगों ने, जिसके कारण पूरा आंसर हमें फिर से करना पड़ रहा है। तो इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है। अभी हमें ये बस ये पता है x plus y plus z is equal to five था, यहाँ तक जो हमने किया उसके अंदर उसका कुछ काम नहीं आया, बस यहाँ पे काम आ जाएगा। यहाँ पे नाइन नाइन बीटा की जगह आ जाएगा हमारा फाइव नाइन बीटा, ठीक है। और अल्फा की वैल्यू हमें पता चल गई, अल्फा की वैल्यू क्या थी फाइव, तो अल्फा की वैल्यू हमने यहाँ डाल दी five. This is equal to zero करना है हमें फिर से। तो हम ये बोलते हैं इसको जब सॉल्व किया हमने तो ये आ गया five multiply by ten minus nine minus one multiply by forty five minus three beta, और लास्ट में plus one multiply by twenty seven minus two beta, ठीक है। इसको हम और खोल देते हैं तो five minus forty five plus three beta three beta plus twenty seven minus two beta. इससे हमारा ये आ गया कि बीटा की वैल्यू आ गई हमारी twenty seven plus five thirty two, thirty two में थर्टी टू माइनस फोर्टी फाइव, तो बीटा माइनस ट्वेल्व, तो thirty two minus forty five हो गया हमारा माइनस थर्टीन, तो beta minus thirteen is equal to zero आ गया, तो बीटा की वैल्यू आ गई हमारी थर्टीन, बीटा की वैल्यू थर्टीन है, अल्फा की वैल्यू फाइव है। क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा है बीटा माइनस अल्फा यानी कि थर्टीन माइनस फाइव, तो इसकी वैल्यू हो गई हमारी एट, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा फाइनल, हमारा आंसर आ जाएगा एट, जो कि क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ है। तो इस क्वेश्चन के अंदर ध्यान से देखना, ये वाला तुम अगर नॉर्मली जैसे ये लिखा हुआ है वैसे करोगे तो आंसर गलत आने वाला है, क्योंकि ओरिजिनली मेंस के अंदर क्या क्वेश्चन आया था, मेंस के अंदर ये क्वेश्चन था, ये जो तीन इक्वेशन मैंने लिखी है, एक बार इसे मैं रेड बॉक्स के अंदर भी डाल देता हूँ ताकि बाद में कभी देखो तो फिर तुम्हें याद रहे। ये हो गई हमारी, ब्लैक बॉक्स में डाल देता हूँ, ये तीन इक्वेशन थी जो हमें सॉल्व करनी थी, ठीक है। तो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे। ट्वेंटी वन पे क्या दिया हुआ है, the number of values of theta that belongs to zero से pi for which the system of linear equation एक दो तीन, तीन linear equation has non trivial solutions. Non trivial solution से दिमाग के अंदर आ गया कि capital D is equal to zero है हमारा। अब सबसे पहले कैपिटल डी लिखते हैं। कैपिटल डी लिखने के लिए सबसे पहला स्टेप क्या था, दो डंडे खींचे। अब उसके बाद अंदर कोफिशिएंट डाल देते जो कि है वन माइनस वन और यहाँ पे है sine three theta, sine three theta और कॉस थ्री थीटा इसके अंदर आ चुके हैं। तो अब हमें करनी पड़ेगी इसके अंदर कैलकुलेशंस थोड़ी बहुत। तो इसके अंदर अब हमने लिखा सेकंड वाई की टर्म्स यानी कि थ्री फोर और लास्ट क्या है कॉस टू थीटा, और लास्ट में जेड की टर्म्स यानी कि सेवन सेवन और टू, ठीक है। ये हो गए हमारे। अब इसको हमने कर दिया ओपन, इसको हमें जीरो करना है बेसिकली और कुछ नहीं करना। इसे ओपन किया तो हमारा आ जाता है one multiply by eight minus seven times of cos two theta, फिर माइनस थ्री टाइम्स ऑफ, इसको कर देते हैं हम ब्लू पेन से ताकि अलग से दिखे सही सही, minus three times of minus two minus seven times of sine three theta, ठीक है। और लास्ट टाइम आ जाएगा हमारा plus seven times of minus cos two theta minus four times of sine three theta. ये चीज़ आ गई हमारी।
अब इसे फर्दर ओपन करते हैं तो हम बोलते हैं कि eight minus seven cos two theta, cos two theta को यार मैं ऐसे लिखूँ, ऐसे लिख लेता हूँ तो समझ जाना सी टू थीटा लिखा है मतलब cos two theta minus minus three into minus two, ये हो गया हमारा प्लस सिक्स, फिर प्लस सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो twenty one times of sine three theta. ये साइन थ्री थीटा मैं ऐसे लिखूंगा, कॉस टू थीटा ऐसे लिखूंगा, अंडरलाइन कर देता ताकि समझ में आ जाए। Minus seven times of cos two theta minus twenty eight times of seven four twenty eight times of sine three theta. तो हमारा आ जाता है कि eight plus six, eight plus six तो हो गया हमारा fourteen, fourteen minus fourteen times of cos two theta, ये दोनों को ऐड किया, फिर ट्वेंटी वन माइनस ट्वेंटी मतलब कि seven minus seven times of sine three theta, sine three theta, ठीक है। This is equal to zero है, सेवन हमने कॉमन ले लिया तो हमारा आ जाता है two minus two times of cos two theta minus sine three theta is equal to zero. अब इक्वेशन आ गई हमारी, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि कॉस टू थीटा को हम लिख लेते हैं साइन के टर्म्स में, कुछ लिख सकते हैं, कॉस टू थीटा को लिख सकते हैं हम साइन स्क्वायर के टर्म्स में one minus two sine square theta, ये चीज़ हम यहाँ पे लिख लेते हैं और इसको भी साइन स्क्वायर के टर्म में लिख लेते हैं, फिर क्वाड्रेटिक बन जाएगी, फिर क्वाड्रेटिक को सॉल्व कर देते हैं। एक तरीका तो ये है हमारे पास, तो हम एक तरीके इस वाले तरीके से करके देखते हैं एक बार। तो ये हो जाता है two minus two times of cos two theta है, तो two times of cos two theta को हम लिख लेते हैं two times of one minus two times of sine square theta. Cos two theta को हमने सिर्फ एक्सपेंड किया और कुछ नहीं किया। माइनस साइन थ्री थीटा को हम लिख लेते हैं three sine theta minus four sine cube theta, ठीक है, ये चीज़ लिख लिया हमने। अब इसे ओपन कर देते हैं, two minus two plus four sine square theta minus three sine theta plus four sine cube theta, this is equal to zero. अब देखो टू से टू कट गया, अब साइन थीटा को कॉमन लेके उसको हटा दिया तो साइन थीटा तो बाहर आ गया, बाकी की चीज़ें हमारी बची four times of sine theta minus three plus four times of sine square theta, this is equal to zero. या तो साइन थीटा हमारा जीरो हो जाए या फिर अंदर वाली जो इक्वेशन है मतलब कि फोर एक्स स्क्वायर इस टाइप से four x square plus four x minus three is equal to zero, और इसके रूट्स क्या हो जाएंगे टू एक्स प्लस थ्री और टू एक्स माइनस वन, यही हो जाएंगे। तो साइन थीटा या तो माइनस थ्री बाई टू आ जाए या फिर वन बाई टू आ जाए, minus three by two possible नहीं है, तो या तो sine theta one by two है या फिर यहाँ से जीरो है। तो साइन थीटा की दो वैल्यूज है, या तो वन बाई टू या तो जीरो। तो जीरो से लेके पाई के बीच में इसके कितने सॉल्यूशन हो जाएंगे, देखो ओपन ब्रैकेट है मतलब जीरो और पाई को इंक्लूड नहीं करना, तो फिर जीरो से लेके पाई के बीच में जीरो तो कभी नहीं आ रहा, हाफ आ रहा है, हाफ कितनी बार आएगा, दो बार आएगा, क्योंकि देखो ये वाला ग्राफ है, ग्राफ से भी देख सकते हैं और नॉर्मली ऐसे भी देख सकते हैं। ग्राफ ऐसे ऐसे कुछ जाता है, ऐसे नीचे जाके यहाँ पर आ जाता है, ये वाली जो चीज़ है ये है पाई, तो हमें ऊपर देखना है कि हाफ कितनी बार कट कर रहा है, एक बार और दो बार। दो बार कट कर रहा है और कब कब करेगा, ये करेगा पाई बाय सिक्स पे यानी कि थर्टी डिग्री, और पाई माइनस पाई बाय सिक्स यानी कि फाइव पाई बाय सिक्स, इन दो वैल्यू पे कट कर रहा है। तो क्वेश्चन के अंदर पूछा है कि कितनी नंबर ऑफ थीटा जीरो से लेके पाई के अंदर ये कट करेगा, तो दो को कट करेगा, वो हमें ग्राफ से ही पता चल गया, हमें आंसर निकालने की ज़रूरत भी नहीं थी। अगर हाफ की जगह कुछ भी दिया होता, मान लो कि फाइव, फाइव बाय सिक्स दे रखा होता तो भी आंसर टू ही आता। तो हम बोलते हैं कि आंसर इसका आ जाएगा बी ऑप्शन, जो कि हमारा टू। तो अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे। इसके अंदर बोला सिस्टम ऑफ linear equation दे रखी है हमें, ये तीन इक्वेशन दे रखी है। इसके अंदर क्या होगा, ऑप्शन में दे रखा है या तो इनकंसिस्टेंट होगा, यूनिक सॉल्यूशन होगा, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन रहेगा, इनकंसिस्टेंट रहेगा, या तो और एक ही वैल्यू के साथ इसे रिलेट कर रखा है। तो इनमें से क्या रहेगा ये हमें निकालना है। तो सबसे पहली चीज़, फोरमोस्ट चीज़ जब हम करते हैं कि कैपिटल डी निकाल लेते हैं, इसका कैपिटल डी क्या होगा। तो कैपिटल डी निकालने के लिए सबसे पहले हमने दो डंडे खड़े किए, ठीक है। अब अंदर इसके कोफिशिएंट्स लिख लेते हैं, एक्स वाई और जेड के। तो एक्स के है वन टू और टू, वाई के है वन थ्री और थ्री, जेड के है वन टू और ए स्क्वायर माइनस वन, ये आ गया हमारा अलग से ए स्क्वायर माइनस वन। अब ये क्या होगा हमारा, इसको जब हमने सॉल्व किया तो हमारा आ जाता है one times of three times of, मतलब कि three A square minus one minus six, सही बात है। फिर आ जाता है minus one times of two A square minus one. इससे अच्छा इसको ट्रांसफॉर्म करके सॉल्व कर देते हैं, ये तो बहुत लंबा चला जाएगा। ट्रांसफॉर्म जब हमने किया तो हम बोलते हैं कॉलम वन कॉलम टू को कर देते column two minus column one, और कॉलम थ्री को कर देते column three minus column one. तो हमने यही चीज़ की, तो हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास ये आ गया सेम टू सेम चीज़ करो, कॉलम टू और कॉलम थ्री को चेंज कर रहे हैं, तो इसे कॉपी करके सेम यहीं पे पटक दिया। अब हमने क्या किया था वो यहाँ पे सामने लिख लेते ताकि कन्फ्यूजन ना हो। हमने किया कि कॉलम टू को column two minus column one, लेकिन लिखने की जरूरत नहीं, JEE Main के अंदर ये फायदा, लिखने की कोई जरूरत नहीं रहती। दिमाग के अंदर अगर तुम स्टोर कर सकते हो दिमाग में करो, नहीं कर सकते तो लिख दो, गलती नहीं करनी हमें, भले टाइम जाए तो जाए, एक्यूरेसी ज़्यादा होनी चाहिए हमारी। फालतू में वरना पाँच मिनट के अंदर तुमने क्वेश्चन किया वो गलत हो गया तो जीरो की जगह इनफैक्ट तुम्हें माइनस वन मिल जाएगी, तो फायदा क्या। तो हम ये बोलते हैं कॉलम टू को column two minus column one और कॉलम थ्री को column three minus column one. तो इनको हटाया हमने और हम बोलते कॉलम टू में से कॉलम वन गया तो हम यहाँ बोलते हैं यहाँ जीरो आ गया, यहाँ पे वन आ गया और यहाँ पे भी वन आ गया, यहाँ पर भी हमारा जीरो आ गया, यहाँ पर भी जीरो आ गया हमारा, और यहाँ पर आ गया A square minus three time A square minus three आ गया, सिंपल। इसको फिर से हमने सॉल्व किया, खोल दिया मतलब, तो इसकी आंसर क्या आ गया, इसका आंसर आ गया one multiply by A square minus three, बाकी सारी चीज़ें कट गई, जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, सब जीरो। तो इसका आंसर आ गया डिटरमिनेंट का zero A square minus three. अब देखो ट्रांसफॉर्मेशन का कितना फायदा हुआ एक स्टेप के अंदर, वरना हम पहले ट्रांसफॉर्मेशन भी ना करते तो हर चीज़ लिखनी पड़ती फिर फिर से कटती। तो कैपिटल डी आ गया। अब क्या करेंगे हम, डी एक्स निकालेंगे। डी एक्स निकालने के लिए फिर से हमने दो डंडे खड़े किए, इसके अंदर हमने क्या किया, एक्स के अलावा सारी की सारी चीज़ें हमने सारी की सारी चीज़ें एज इट इज़ लिख दी और एक्स की जगह हमने लिख दिया जो इक्वल टू के यहाँ है, मतलब टू फाइव और ए प्लस वन। तो यहाँ पर हमने लिखा जो डी के अंदर था सब कुछ एज इट इज़ यहाँ से उठाया हमने और उठा के यहाँ पर भी पटक दिया क्योंकि सारी की सारी चीज़ें सेम है। लेकिन एक्स वाली जो चीज़ है ये हटाई हमने क्योंकि डी एक्स निकालना है और उसकी जगह लिख लिया हमने टू फाइव और ए प्लस वन। तो यहाँ आ जाएगा हमारा टू फाइव और ए प्लस वन। इसे भी सॉल्व करने के लिए सेम तरीका अपनाया तो हम बोलते हैं कि कॉलम टू को क्या किया, कॉलम टू को column two minus column one और कॉलम थ्री को column three minus column one. तो यहाँ पर आ जाता है हमारा एज इट इज, सबसे पहले तो छापो, तो यहाँ कॉपी और यहाँ पे लाके हमने पटक दिया। तो कॉलम टू को हमने माइनस कॉलम वन किया और कॉलम थ्री से भी हमने कॉलम वन को माइनस किया, तो हमारे यहाँ पर आ जाता है हमारा इसके अंदर यहाँ पे ए प्लस वन टर्म है, तो समझदारी देखो इसके अंदर होगी, हम वो भी कर सकते हैं जो अभी अभी कर रहे थे, या फिर ये भी कर सकते हैं कॉलम वन और कॉलम थ्री में से कर दिया हमने माइनस, कॉलम वन और कॉलम थ्री में से कॉलम टू को माइनस कर दिया, तो कॉलम वन और कॉलम थ्री में से इसको लिख लिया column one minus column two और इसको लिख लिया column one minus column three minus column two. ठीक है, सेम चीज़ की हमने। तो इसका तो यहाँ पर आ गया हमारा, इसके अंदर minus two times of column two कर देते हैं ताकि ये भी जीरो आ जाए हमारा। तो यहाँ पर हमने आ गया two minus two that is equal to zero, five minus six तो यहाँ माइनस वन आ गया, और a plus three minus six मतलब कि ए माइनस फाइव आ गया। यहाँ पर ये सेम रह जाएगा वन थ्री थ्री, लास्ट वाला यानी कि ये जीरो आ गया, ये आ गया माइनस वन, और यहाँ पर आ जाएगा a square minus one minus three यानी कि ए स्क्वायर माइनस फोर। इसे हम करते हैं ओपन, तो ये minus one multiply by a square minus four minus into minus one, तो यहाँ प्लस वन आ जाएगा। तो जब इसको हमने ओपन किया तो हम बोलते हैं minus one multiply by minus one into a square minus four यानी कि फोर माइनस ए स्क्वायर, फिर माइनस के साथ minus one into a plus five यानी कि प्लस ए माइनस फाइव। ठीक है, ये चीज़ आ गई। तो ये हमारा फाइनल है। तो इसको जब हमने खोला तो हमारा आ जाता है ये माइनस ये, तो माइनस वन, तो a square minus a plus one, ये हो जाता है हमारा डी एक्स। अब डी एक्स आ गया, कैपिटल डी आ गया, कैपि-, कैपिटल डी वाई भी निकाल सकते हैं और कैपिटल डी जेड भी निकाल सकते हैं। तो कैपिटल डी वाई जब हमने निकाला सेम सेम मेथड से, ठीक है, इसको मैं लंबा नहीं कर रहा, जैसे डी एक्स निकाला था वैसे डी वाई और डी जेड भी निकालेंगे। तो डी वाई और डी जेड जब हमने निकाला तो ए स्क्वायर माइनस थ्री और ए माइनस फोर आ जाता है। ये एक बार खुद से करके देखो तो फिर तुम्हारे डिटर्मिनेंट की प्रैक्टिस होगी, बाकी कुछ नहीं है इसके अंदर, जैसे हम डी एक्स निकाल रहे हैं, कैपिटल डी निकाला, वैसे ही हमें निकालना है। तो सबसे पहले देखो कि इसके अंदर कैपिटल डी जब जीरो हो रहा है यानी कि ए स्क्वायर माइनस थ्री था capital D, a square minus three, a square minus three जब जीरो हो रहा है यानी कि for capital D is equal to zero, a square minus three is equal to zero यानी कि a is equal to plus minus under root three. अब ए जब plus minus under root three है तो हम देखते हैं डी एक्स और डी वाई के अंदर क्या हो रहा है। डी एक्स के अंदर क्या हुआ, यहाँ पे थ्री आ गया, three minus under root three plus one, मतलब कि डी एक्स हमारा जीरो नहीं हुआ, डी वाई हमारा जीरो हो गया, लेकिन डी जेड भी हमारा जीरो नहीं हुआ। तो हम ये बोलते हैं कि कैपिटल डी तो जीरो है लेकिन इसके अंदर डी एक्स और डी एक्स और कॉमा डी जेड ये दोनों जीरो नहीं है, तो इसका मतलब ये इनकंसिस्टेंट है ए की वैल्यू अंडर रूट थ्री के लिए। इनकंसिस्टेंट में यही होता है कि कैपिटल डी तो जीरो हो गया, लेकिन बाकी D X D Y D Z ये तीनों के तीनों जीरो नहीं है। तो ऐसा देखो ऑप्शन कहाँ पे, inconsistent A is equal to four गलत है, inconsistent A is equal to root three ये सही है। तो ये आंसर हमारा सही हो जाएगा, जो कि हमारा option number D. Option number D मतलब कि inconsistent when A is equal to root three. अब अगर कैपिटल डी जीरो हो जाता, देखो इसके अंदर बी ऑप्शन के has unique solution for mod A is equal to root three, लेकिन नहीं, इस पे तो D is equal to zero आ रहा है, तो ये भी गलत हो गया। अगर A is equal to four यहाँ पे दिया होता तो ये भी सही हो सकता था। सी है as infinitely many solution for A is equal to four, infinitely many solution हो ही नहीं सकते क्योंकि यहाँ पे D is not equal to zero है, इनफाइनाइट के लिए इज इक्वल टू जीरो होना पड़ेगा, और A is equal to four यहाँ पे भी D not equal to zero और इनकंसिस्टेंट होने के लिए कैपिटल डी को जीरो होना पड़ेगा। तो ऑप्शन, तो क्वेश्चन 22 के अंदर हमने ए चेक किया गलत है, बी चेक किया गलत है, सी चेक किया गलत है, हमारा ऑप्शन डी सही है। वैसे देखा जाना तो सिर्फ डी वाई भी निकाल लेते हैं, डी वाई सिर्फ डी एक्स भी निकाल लेते हैं, डी वाई डी जेड नहीं भी निकालोगे तो भी आंसर सेम ही आएगा, ये निकालने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी क्योंकि डी एक्स हमारा ऑलरेडी पता चल रहा है कि रूट पे ये जीरो नहीं है, तो बाकी की चीज़ें जीरो हो या ना हो, एक चीज़ हमें पता चल गई कि तीनों के तीनों जीरो नहीं है, कम से कम एक, यानी कि डी एक्स तो जीरो नहीं है। तो यहाँ पे हम अपना एफर्ट्स सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसी ऐसी कुछ छोटी छोटी चीज़ें होती है जिसके अंदर दिमाग लगाना है टाइम बचाने के लिए, क्योंकि टाइम काफ़ी, अगर, अगर तुम्हारा मेंस के अंदर लास्ट में टाइम बच गया, मान लो आधा घंटा बच गया और तुम्हारे सारे क्वेश्चन एक बार अटैम्प्ट कर लिए, तो तुम्हारे मेंटल प्रेशर बिल्कुल कम हो जाता है और उसके बाद जो क्वेश्चन नहीं भी आ रहे होते हैं ना पहले, वो बाद में आने लगते हैं। तो चलो अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पे। इसके अंदर बोला सिस्टम ऑफ linear equation, फिर से linear equation दी हुई है, ऐसे दी हुई है और तीन, तीन वेरिएबल है जी, एच और के। इसके अंदर बोला है कि ये कंसिस्टेंट है, तो जी, एच और के के अंदर हमें रिलेशन बताना। अब जब इसने ये बोल दिया कि कंसिस्टेंट है तो हम बोलते हैं कि डी एक्स, डी वाई और डी जेड ये तीनों के तीनों भी जीरो होने चाहिए और कैपिटल डी भी जीरो होना चाहिए। तो हम सबसे पहले डी एक्स निकाल देते हैं, एक से रिलेशन आ जाता है कई बार, तो अगर एक से नहीं आया तो दूसरा निकालना पड़ता है। तो डी एक्स जब हमने निकाला तो सबसे पहला स्टेप दो खड़े डंडे किए। अब एक्स निकाला है तो जी, एच और के ये हमारे एक्स के कोफिशिएंट की जगह आ जाएगा, बाकी वाई के कोफिशिएंट की जगह आ जाएगा माइनस फोर, थ्री और फाइव जो कि वाई के कोफिशिएंट्स है, और जेड में आ जाएगा सेवन, माइनस फाइव और माइनस नाइन। तो ये डी एक्स हो गया, इसको हमें करना है जीरो। जो हमारा कैपिटल डी है वो तो जीरो ही होगा, अगर जीरो नहीं है तो मतलब क्वेश्चन थोड़ा गलत हो गया, क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता, तो हमने सीधा डी एक्स निकाला। तो जी, जी ऐसे लिखना वरना नाइन के साथ कंफ्यूज हो जाओगे। तो जी, एच और के, डी एक्स जब हमने निकाला तो ये आ गया हमारा जी मल्टीप्लाई बाय जी, एच और के के टर्म्स में निकालता हूँ मैं, तो ये हो जाएगा माइनस नाइन इंटू थ्री मतलब minus twenty seven plus twenty five, ठीक है। फिर एच यानी minus H multiply by thirty six minus seven five thirty five, ठीक। अब आ जाएगा K plus K times of twenty minus twenty one, तो जी, एच और के इन तीन के अंदर हमारा आ गया, तो ये इक्वेशन बन जाती है this is equal to zero. तो इक्वेशन बन जाती है हमारी कि minus two G minus H minus K is equal to zero, मतलब कि two G plus H plus K is equal to zero. अब ये देखते हैं ऑप्शन के अंदर है या नहीं, two G plus H plus K is equal to zero. तो ऑप्शन बी हमें दिख रहा है कि ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि बाकी किसी के अंदर टू जी दिया हुआ ही नहीं है। तो ये वाला देखो कितने से, एक मिनट का क्वेश्चन था, सिर्फ इसे सॉल्व किया हमने जी एच और के के टर्म में, और हमारा आ गया two G plus H plus K is equal to zero. अब देखो छोटी सी चीज़ मुझे याद आई, पुरानी है ये, ऐसे तुम्हारे वोकेबलरी में काम आएगी कि ये जो होता है ना, इसको तुम क्या बोलते हो, मन में सोचो। कई लोग, मतलब ज़्यादातर लोग, नाइन्टी परसेंट लोग इंडिया के अंदर ही इसको एच बोलते हैं। एच, एच नहीं होता, ये एच होता है। ये तो ऐसे मैंने बता दिया, ठीक है। लेकिन इस क्वेश्चन के साथ हमारा हो जाता है linear equation in three variables complete. इसके सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। अब देखो सिर्फ 2019 और 2020 के जो शिफ्ट के पेपर थे उसके अंदर मिला के ही हमारे 23 क्वेश्चंस इस चैप्टर से आ गए, और इसके अंदर कुछ भी नहीं है, सिर्फ हमें ये पता होना चाहिए, क्या क्या पता होना चाहिए। चलो यहाँ लिस्ट बना लेते हैं। एक तो कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट क्या होता है, ठीक है। ये जो चीज़ है ना इसका आ, मैं नीचे लिख लेता हूँ ताकि तुम स्क्रीनशॉट ले लेना और लास्ट के अंदर जब रिवीजन के लिए आ, तुम जाओ तो फिर इसको देख लेना। पहली चीज़ कि कंसिस्टेंट क्या होता है, कंसिस्टेंट और सिमिलरली इनकंसिस्टेंट, ठीक है, इन ये दोनों क्या होते हैं। थर्ड मेन चीज़ है जो यूनिक सॉल्यूशन कब होगा, इससे तो क्वेश्चन आता है, यूनिक सॉल्यूशन कब होगा, नो सॉल्यूशन कब होगा, और फिफ्थ यानी कि इनफाइनाइट सॉल्यूशंस कब हो गए, ठीक है। ये सारी चीज़ें आ जाएगी। फिर उसके बाद हमें ये देखना है, बस ये चीज़ सोचना कि थ्री डी अगर प्लेन्स हैं उन्हें इसके साथ कैसे रिलेट करते हैं, थ्री डी प्लेन्स वर्सेस जो हमें इक्वेशन दी हुई है three variable equation. Infinite solution मतलब कि एक लाइन आ रही है उसके अंदर और उससे ही तीनों के तीनों हमारे प्लेन पास कर रहे हैं, ठीक है। यूनिक सॉल्यूशन यानी कि सिर्फ एक पॉइंट से पास कर रहे हैं, जैसे ये हमारा क्यूब होता है, ठीक है, क्यूब के अंदर तीनों के तीनों तुम्हारे घर जिस, जिस रूम में बैठे उसके कॉर्नर पे देखो, एक तो ये वाला प्लेन हो गया, एक ये वाला प्लेन हो गया और एक ये वाला प्लेन हो गया, एक पॉइंट पे मतलब कॉर्नर पे ये कर रहा है कट, तो ये यूनिक सॉल्यूशन है। नो सॉल्यूशन मतलब कि वो किसी पॉइंट पे कट नहीं करते, यानी कि देखो एक प्लेन ये मान लो, एक प्लेन ये मान लो और एक प्लेन नीचे वाला मान लो, ठीक है। तो अब ये देखो ये कहीं पे कट कर रहे हैं, ये वाला और ये वाला प्लेन तो पैरेलल हो गए, तो ये तीन प्लेन कभी एक साथ तीनों पे, तीनों किसी पॉइंट पे कट नहीं करेंगे, तो वहाँ आ जाता है हमारा नो सॉल्यूशन। तो ये सारी चीज़ें जो कि तुम्हें याद रखनी है इस चैप्टर के अंदर, बस इतना सा करना है तुम्हें, और मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट की मेहनत तुम्हारी डबल हो जाएगी। मतलब जितना तुमने वहाँ पे मेहनत की है तो तुम्हारे जितने मार्क्स आने वाले थे उससे डबल मार्क्स हो जाएंगे इसके अंदर, क्योंकि इसके अंदर 23 क्वेश्चन आए और उसके अंदर तुमने देखा होगा तो 17 18 19 20 क्वेश्चन आए हर एक से, तो मतलब 20 20 और 20 60 क्वेश्चन, अप्रॉक्सीमेटली 60 क्वेश्चन सिर्फ मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट से आ गए तुम्हारे सिर्फ 2019 और 2020 की शिफ्ट से। तो बहुत बढ़िया चैप्टर है ये, प्रैक्टिस करो इसका, तो क्वेश्चन आना ही आना है तुम्हारा थ्री वेरिएबल्स का मेंस के अंदर, तो, तो प्रैक्टिस करो, इसके अंदर ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए तुम्हें, बस टर्म्स ये कुछ 5 मिनट लगेगी याद करने के लिए, तो प्रैक्टिस करो, कंसेप्ट क्लियर करो और जाओ सब फोड़ दो।